हेलो बच्चों।
हेलो एवरीवन, बेटा हम लोग पेस बैच में सेकंड चैप्टर बॉटनी का स्टार्ट कर रहे हैं, जिसे हम कह रहे हैं plant kingdom. मैंने ऑलरेडी आपको थ्री लेक्चर्स में सेल साइकिल कंप्लीट किया है और उस चैप्टर को पढ़ाने का रीज़न ये था कि वो चैप्टर बहुत सारे चैप्टर से जुड़ा हुआ है। उनमें से एक चैप्टर हमारे पास plant kingdom भी है। Plant kingdom chapter class 11 का थर्ड चैप्टर है और इस चैप्टर की जो रूट्स हैं वो काफ़ी सारे चैप्टर के साथ जुड़ी हुई है। फॉर एग्जाम्पल क्लास ट्वेल्थ में sexual reproduction in flowering plant वो plant kingdom से एक रिलेटेड चैप्टर है, तो इसलिए इस चैप्टर को ले रहे हैं हम और एकदम बेसिक से कॉन्सेप्ट बिल्डअप करेंगे। और बहुत सारे बच्चों को जिन टॉपिक्स में प्रॉब्लम है, जैसे कि उन्हें स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट समझ नहीं आता, और एक, एक कॉन्सेप्ट है कि सीड हैबिट क्या होता है, precursor of seed habit pteridophyte में, इनमें प्रॉब्लम होती है, तो वो सारी चीज़ें प्रॉपर डिटेल में पढ़ेंगे। और मैं आपको इस चैप्टर में एक अप्रोच बताऊंगा कि क्या फॉलो करनी है जिससे आप बोर्ड लेवल का एज वेल एज नीट के क्वेश्चंस को प्रॉपरली अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर और बिल्कुल बेसिक से पढ़ते हैं और इसमें एक एक पॉइंट्स को क्लियरली एनसीईआरटी से समझेंगे। आपको देखना पड़ेगा कि क्या ऐसी डिटेल्स हैं जो एनसीईआरटी में हिडन है जिसको मैं आपको समझाऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं plant kingdom. सबसे पहले आ, हम ये कहेंगे बेटा कि जब बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन आपने पढ़ा था या हम पढ़ेंगे, उसमें हमारे पास फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन होती है। उसमें एक किंगडम है प्लांटेई। तो जो किंगडम प्लांटेई है उसको मैं फाइव ग्रुप में डिवाइड करता हूं या फाइव डिवीजन में डिवाइड करता हूं। इनकी डिटेल मुझे इस चैप्टर में पढ़नी है। तो किंगडम प्लांटेई की जो पांच इंपॉर्टेंट डिवीजन है, जिसे मैं कहता हूं algae, second is bryophyte, third is pteridophyte and fourth is gymnosperm. Clear, gymnosperm. Fifth हमारे पास है एंजियोस्पर्म। तो ये वो पांच डिवीजन्स हैं जिनको हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। कुछ डिटेल मैं आपको बता देता हूं। जो एंजियोस्पर्म है उसकी ज्यादा डिटेल इस चैप्टर में नहीं पढ़ाई गई क्योंकि इसके लिए मेरे पास ऑलरेडी कुछ और चैप्टर्स हैं। For example chapter number five morphology and chapter number six anatomy of flowering plant, वो मेरे पास एंजियोस्पर्म के लिए डील कर रहा है और क्लास ट्वेल्थ में उसमें रिप्रोडक्शन पढ़ाई गई है। ये चीज क्लियर हो गई। अब हम बेटा क्या जानेंगे इस चैप्टर के बारे में, उसमें सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ये जो फाइव डिविजन्स थी, जब आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा था तो उसने algae को एक ग्रुप में पढ़ाया था जिसे थैलोफाइटा कहते हैं, मतलब थैलस लाइक स्ट्रक्चर होता है। आपने algae वर्ड ना पढ़ के एक ग्रुप पढ़ा था थैलोफाइटा, क्लियर। और आपने बेटा इनको नाम दिया था, ये वाले जो नाम थे, ये ये जो ग्रुप थे, जैसे इनमें सीड बनता है तो इन्हें स्पर्मेटोफाइटा बोला था। ऐसी कुछ चीजें आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ी थी। तो अब हम क्या करेंगे, इन पांच डिवीजन के आसपास ये चैप्टर घूमेगा आपका, और आपको एक नया कॉन्सेप्ट ऐड होगा इस चैप्टर में, जिसे हम कहते हैं स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट। क्लियर हो गई बात? अब हम क्या पढ़ने वाले हैं बेटा, देखिए सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि इस चैप्टर को अप्रोच कैसे करना है, मतलब इसको पढ़ने की अप्रोच क्या रहेगी। क्लियर, किस तरीके से इस चैप्टर को हम फॉलो करेंगे ताकि मैक्सिमम आउटपुट आए। तो सबसे पहली अप्रोच क्या करेगी रहेगी इसमें बेटा, मैं हर एक ग्रुप में जो मैंने पांच डिवीजन पढ़ी मतलब बताई है आपको, उसमें मैं क्या फॉलो करूंगा, क्या अप्रोच फॉलो करूंगा। मैं ये कह रहा हूं बेटा आपको, कोई भी डिवीजन होगी उसमें आप सबसे पहले आप पढ़ोगे उसके हैबिटाट के बारे में। क्लियर, हैबिटाट के बारे में। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मेरे पास algae है, तो algae कहां मिलती है ये मैं पढ़ूंगा, मतलब that is habitat. अब चैप्टर पढ़ने की अप्रोच बता रहा हूं। फिर आप उस, उस डिवीजन के क्या पढ़ोगे, स्ट्रक्चर, कि उसमें बेसिकली स्ट्रक्चर क्या है, मतलब, अ, उसका स्ट्रक्चर कैसा है, वो दिखने में कैसा है, उसकी एक्सटर्नल डिटेल कैसी है, उसकी इंटरनल डिटेल कैसी है। थर्ड चीज जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे उसकी डिटेल, that is nutrition, क्योंकि पूरे के पूरे plant kingdom में एक ही टाइप की न्यूट्रिशन है, that is basically, that is basically autotrophic nutrition. इस वजह से हम न्यूट्रिशन वाले टॉपिक को उतना ज्यादा नहीं पढ़ते क्योंकि वो एक ही टाइप का है, क्योंकि नॉर्मली चीजें हम वो पढ़ते हैं जैसे अंतर जो डिफरेंस होता है उसके हिसाब से पढ़ते हैं। तो नेक्स्ट थर्ड टॉपिक रहेगा न्यूट्रिशन, फोर्थ रहेगा हम रिप्रोडक्शन जो हम पढ़ेंगे बेटा, and fifth is basically economic importance, economic importance. तो इसका मतलब ये हो गया हमारे पास, ये वो डिटेल्स हैं जो हम बेसिकली पढ़ेंगे इस चैप्टर में सारे डिवीजन्स में, मतलब जो पांच ग्रुप बताएं उनमें मैं यही डिटेल्स पढ़ूंगा, इन्हीं के आसपास पढ़ूंगा। लेकिन जो एंजियोस्पर्म है, ध्यान से देखिए बेटा, एंजियोस्पर्म जो मैं आपको, अ, यहाँ पे दिखा रहा हूं, ये एंजियोस्पर्म, इस एंजियोस्पर्म में हम लोग जो स्ट्रक्चर वाली बात है, जैसे हमने कहा था ना स्ट्रक्चर पढ़ेंगे, उसके लिए दो सेपरेट चैप्टर हैं। Separate chapter means morphology of flowering plant और एनाटॉमी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट। और उसके बाद ध्यान से सुनेंगे बेटा, उसके बाद जो उसका रिप्रोडक्शन है वो क्लास ट्वेल्थ में दिया गया है। तो इसका मतलब ये हुआ इस चैप्टर में मुझे ज्यादा डिटेल इन चार डिवीजन्स की पढ़नी है, इसका जस्ट एक ओवरव्यू दिया रहेगा। इस टॉपिक का क्या गिवन होगा, ओवरव्यू। ये चीज क्लियर हो गई, कैसे पढ़ना है, अप्रोच क्या है। तो अप्रोच ये रहेगी, इस चैप्टर में मैं ये टॉपिक्स पढ़ूंगा। क्लियर? और क्वेश्चंस का क्या अप्रोच रहता है कि जैसे मान लो मैंने algae का एक फीचर पढ़ लिया, फीचर मींस कि मैंने उसके स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ लिया, तो क्वेश्चन कैसे आएगा, हमें क्या होगा, इसके साथ इसके एग्जाम्पल्स याद करने पड़ेंगे algae के। तो क्वेश्चंस ये आएगा कि ये फीचर प्रेजेंट है कि नहीं, और उसमें ऑप्शन में एग्जाम्पल्स दे रखे होंगे। मतलब मैं ये बताना चाह रहा हूं कि हम इस चैप्टर में हर ग्रुप के बारे में पढ़ लेंगे और उसके एग्जाम्पल्स याद कर लेंगे। क्वेश्चन में फीचर पूछा होगा और एग्जाम्पल मेंशन होगा। इस तरीके के क्वेश्चंस इस चैप्टर से आते हैं। नॉर्मली इस चैप्टर से जो क्वेश्चंस आते हैं बेटा वो दो से तीन क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, और वो भी हमारे पास एनसीईआरटी से होते हैं। और एक कॉन्सेप्ट जो इसमें परेशान करता है बच्चों को वो है स्पोरोफाइट एंड गैमेटोफाइट का कॉन्सेप्ट, जो एक नई चीज रहेगी class 11th के लिए, और आपको एक, एक नई चीज समझने को मिलेगी स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट को लेके। तो हम क्या करने वाले हैं, स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, है ना, चैप्टर को प्रॉपरली अब स्टार्ट करते हैं। और अपना फर्स्ट टॉपिक हम लोग जो पढ़ेंगे बेटा वो पढ़ने वाले हैं algae, ठीक है, algae. और हम algae में क्या पढ़ेंगे जो मैंने आपको बताया, algae में सबसे पहले हम आ, क्या पढ़ने वाले हैं बेटा, algae का हैबिटाट, मींस algae मुझे कहां मिलती है, ठीक है। देन वी स्टडी algae का स्ट्रक्चर, हम algae के स्ट्रक्चर को पढ़ेंगे, ये चीज समझ आ रही है। फिर हम पढ़ेंगे बेटा algae का हैबिटाट स्ट्रक्चर, फिर हम पढ़ने वाले हैं algae का न्यूट्रिशन, ठीक है, और फिर हम पढ़ेंगे algae की रिप्रोडक्शन, और नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं बेटा algae की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। इस तरीके से हम मूव कर रहे हैं। तो अभी तक आपको ये समझ आना चाहिए चैप्टर पढ़ना कैसे है, मतलब plant kingdom चैप्टर कैसे पढ़ेंगे। मेरे पास पांच डिविजन्स हैं, algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm. उनके अपने कुछ एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स दे रखे हैं जो एनसीईआरटी में गिवन है। हम उन ग्रुप्स के फीचर याद करेंगे, उन ग्रुप्स के फीचर समझ के याद करेंगे प्रॉपरली एनसीईआरटी से, और साथ में एग्जाम्पल। क्वेश्चन में फीचर पूछा रहेगा और एग्जाम्पल ऑप्शन में होगा, हम ऐसे मूव करेंगे। ये एक अप्रोच है पढ़ने की, और हम स्टार्ट कर रहे हैं टॉपिक algae से, और algae में मुझे ये डिटेल्स चाहिए। क्लियर यहां तक? ठीक है, ये वो ओवरव्यू है, वो वो बेस हमने बना लिया जिस पर अब इस चैप्टर का बिल्डअप होगा। मैं आप श्योरली आपको ये बोल सकता हूं कि आप इस चैप्टर में जैसे जैसे मूव करेंगे आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी बहुत सारी चीजों की। जैसे कि सीड हैबिट क्या होता है, जैसे एनसीईआरटी में एक टॉपिक दे रखा है टेरिडोफाइट में प्रीकर्सर ऑफ सीड हैबिट, उसकी एक स्पेशल अंडरस्टैंडिंग है। क्लियर? स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट की अंडरस्टैंडिंग है, लाइफ साइकिल्स की अंडरस्टैंडिंग है। तो एक एक अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने वाला टॉपिक है ये। तो इसमें डील करते हैं बेटा। सबसे पहले हम algae हम फर्स्ट डिवीजन पढ़ रहे हैं और algae में हमने कहा था सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, हैबिटाट। क्लियर? हैबिटाट ध्यान से सुने बेटा। algae मेरे पास, मैं हैबिटाट लिख रहा हूं कि कहाँ मिलती है, ध्यान से सुनेंगे। तो नॉर्मली जब मैं हैबिटाट की बात करता हूं तो एक होता है मेन हैबिटाट और एक होता है उसका कि एक्सट्रीम या सम ऐसा अनयूजुअल हैबिटाट। तो जब मैं हैबिटाट की बात करता हूं तो मैं लिखता हूं algae मेनली, मेनली मैरीन है, सॉरी मेनली एक्वेटिक है। हम ये लिखेंगे बेटा, algae मेनली क्या है, एक्वेटिक, पानी में मिलती है, ठीक है, मेनली पानी में मिलती है। अब पानी भी मेरे पास दो तरीके का होता है, एक होता है बेटा फ्रेश वाटर, है ना, एक होता है फ्रेश वाटर। फ्रेश वाटर में भी बच्चे आपका फ्लोइंग वाटर होता है, जैसे कि रिवर फ्लोइंग अलग होता है, और लेक वगैरह में, पॉन्ड वगैरह में क्या होता है हमारे पास, स्टैग्नेंट। स्टैग्नेंट किस में होता है, पॉन्ड में, है ना, स्टैग्नेंट किस में होता है, पॉन्ड में। ये चीज समझ आ रही है। और दूसरा ऑप्शन हमारे पास क्या होता है, मैरीन, है ना, मैरीन मतलब सॉल्ट वाटर हमारा, ठीक है, ओशियन में, ठीक है। इससे रिलेटेड हैबिटाट हमारे पास क्या हो सकता है, डीप सी। ओशियन में भी बेटा जहां लाइट कम जाती है, वो थोड़ा सा स्कैटरिंग से पहुंचती है, वो डीप सी है। और एक और वाटर एनसीईआरटी लिखती है ब्रैकिश वाटर। कौन सा वाटर लिख रही है बेटा, ब्रैकिश वाटर लिख रही है ना, ब्रैकिश वाटर। ये चीज समझ आ रही है। तो ब्रैकिश वाटर जो हमारे पास है, ब्रैकिश वाटर जो हमारे पास है, ये वो वाटर है, ये, ये बेसिकली वो वाटर है जहां पर फ्रेश वाटर मैरीन से मिक्स होता है, उसे ब्रैकिश वाटर कहते हैं। समझ रहे हो इस बात को? तो मैरीन तो है ही, उसमें कुछ ऑप्शंस और होते हैं। ब्रैकिश वाटर वो है जहां fresh water mix with marine, है ना। ऐसा होता है ना कि आप अगर ध्यान से सोचो, रिवर जो है वो ओशियन में जाकर आ, मिलती है, तो ये वो जगह हो गई। तो ये हमने कहा कि ये मेन हैबिटाट है, ठीक है, एक्वेटिक। इसके अलावा एनसीईआरटी ने लिखा है कुछ और हैबिटाट होते हैं, उन्हें हम कहते हैं अनयूजुअल हैबिटाट। अनयूजुअल, अनयूजुअल का मतलब ये नॉर्मल हैबिटाट नहीं है, दीज आर अनयूजुअल हैबिटाट। समझ लो इस बात को। इन अनयूजुअल हैबिटाट में एनसीईआरटी ने लिखा है मॉइस्ट सॉइल, क्योंकि algae को थोड़ा बहुत मॉइस्चर जरूर चाहिए। मॉइस्ट स्टोन, ऐसी लकड़ी जो बारिश से गीली है, वुड, क्लियर। लाइकेन के साथ, लाइकेन क्या होता है, algae और फंजाई का एसोसिएशन, क्लियर। लाइकन एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसमें algae और फंजाई दोनों होती है। इसके अलावा एक बियर होता है जो बहुत स्लो है, स्लो एनिमल है, उसके ऊपर मेरे पास कौन ग्रो कर जाती है, algae. पहले हम नाम भी पढ़ाते थे इसका, ट्राइकोफिलस नाम था, पर आपको नहीं करना, अब एनसीईआरटी में नहीं है, मतलब एनसीईआरटी में पहले भी नहीं था, ये आएगा नहीं, है ना। तो आपको याद करना है ये अनयूजुअल हैबिटाट, और ये मेरे पास क्या है, मेनली एक्वेटिक। मेनली एक्वेटिक में दो ऑप्शन, फ्रेश वाटर और मैरीन। तो ये हमने किसकी बात कर ली बेटा, algae के हैबिटाट की बात कर ली, algae मुझे मिलती कहाँ है। इसके बाद हम लोग बात कर सकते हैं बेटा, algae का हमने हैबिटाट पढ़ लिया है ना, algae का हमने हैबिटाट पढ़ लिया, तो आप देख भी सकते हो कि algae के बारे में एनसीईआरटी लिखती भी है कि they are present in variety of habitat, moist stone, soil, wood, कुछ लाइकन्स के साथ होते हैं, लाइकन्स में होते हैं और एनिमल्स पे, और मेनली मेरे पास क्या होते हैं, मैरीन, है ना, एक्वेटिक है, सॉरी फ्रेश वाटर और मैरीन, मेनली एक्वेटिक है, फ्रेश वाटर और मैरीन। ये algae के बारे में एनसीईआरटी मेंशन कर रही है। क्लियर हो गई बात ये, ठीक है। अब हम आगे जाएंगे, algae के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। क्लियर, algae के किसके बारे में पढ़ रहे हैं, स्ट्रक्चर के बारे में। ध्यान से सुनना, मैं जो आपको बताऊंगा। देखिए algae एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है, ध्यान से सुनेंगे बेटा, algae जो है मेरे पास एक सिंपल ऑर्गेनिज्म है। सिंपल का मतलब होता है जैसे मान लो मेरे हाथ पैर है, मैं एक कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म हूं। algae एक सिंपल ऑर्गेनिज्म है जिसका स्ट्रक्चर थैलॉइड है। नाउ थैलॉइड का मीनिंग होता है जिसमें कोई डिफरेंशिएशन ना हो। डिफरेंशिएशन का मतलब उसमें रूट स्टेम लीफ नहीं होती, तो ऐसा कुछ नहीं होता, इसलिए हम कह रहे हैं कि algae का स्ट्रक्चर कैसा है, सिंपल है, थैलॉइड है, ठीक है, क्लोरोफिल है उसमें, उसमें क्या है बेटा, क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल प्रेजेंट है, और हम कहेंगे इस वजह से ऑटोट्रॉफिक है। तो algae जो है बेटा हमारे पास एक मल्टी सेलुलर मेनली ऑर्गेनिज्म होता है, मेनली मल्टी सेलुलर, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, सिंपल थैलॉइड। ये कुछ डिटेल हम बात करते हैं। क्लियर। हम ये कहते हैं बेटा algae जो होता है वो कुछ ऐसा, देखो मान लो इसे मैं algae कह रहा हूं, देखो देखो ऐसा, ये चीज algae है, इसकी अपनी कोई शेप नहीं है ना, सिर्फ सेल्स है, सेल्स ऐसे जुड़े हुए हैं। तो हम क्या करते हैं, हम ये कहते हैं कि algae के स्ट्रक्चर में मुझे दो चीजें पढ़नी है। पहला उसका एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, दो चीजें पढ़नी है बेटा, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर, ठीक है। दूसरी बात मैं पढ़ूंगा algae के सेल की डिटेल, क्योंकि algae एक यूकैरियोटिक सेल है ना, तो उसकी अपने एक सेल की डिटेल होगी, मतलब उसके सेल, मतलब मैं ये कह रहा हूं बेटा आपको कि जब मुझे स्ट्रक्चर वाला टॉपिक पढ़ना है तो मुझे क्या पढ़ना है उसमें, मुझे उसमें एक्सटर्नल स्ट्रक्चर पढ़ना है उसके साथ साथ मुझे क्या पढ़ना है, सेल की डिटेल पढ़नी है। समझ लो इस बात को, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर और सेल की डिटेल पढ़नी है algae में। एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की जब मैं बात करूंगा तो उसमें मैं क्या पढ़ूंगा अभी बता रहा हूं आपको, और सेल की डिटेल में मैं क्या पढ़ूंगा वो चीज हम देख रहे हैं, ठीक है। तो जब मैं algae को देखता हूं, ध्यान से सुनेंगे बेटा, जब मैं algae को देखता हूं तो मैं एक स्टेटमेंट बोलता हूं algae को देखकर कि algae मुझे सिंगल सेल की भी दिखती है, ठीक है, और मल्टी सेलुलर भी दिखती है ऐसी। तो एक स्टेटमेंट लिखते हैं एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में कि algae जो है बेटा, algae वेरी इन, वेरी मतलब वेरी करता है, वेरी मतलब कि आ, मतलब चेंज होगा, vary in form and size, form and size. Algae में बड़ी वेरिएशन मिलती है फॉर्म और साइज में। तो जरा एक बार उसके एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की हम लोग बात कर लेते हैं ना, फिर सेल की डिटेल देखेंगे। तो हम जो बात कर रहे हैं बेटा algae के एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा। देखो हम ये कह रहे हैं कि algae जो है बेटा, algae vary in form and size, form and size. जरा फॉर्म की बात कर लेते हैं, ये क्या कहना चाह रहा है एनसीईआरटी में, ऐसी क्या बात है जो ये एनसीईआरटी में बोल रहा है। फॉर्म का मतलब है algae मेरे पास यूनिसेलुलर हो सकती है, सिंगल सेल की भी algae हो सकती है, ठीक है। मेरे पास algae कैसी हो सकती है, मल्टी सेलुलर, सिंगल सेल की भी हो सकती है, मल्टी सेलुलर भी हो सकती है। तो जो मल्टी सेलुलर algae है उसमें सेल्स देखो, ये एक सेल है, ऐसा एक और सेल, ऐसा एक और सेल, इस तरीके से अगर सेल्स अरेंज हो तो इसे मैं फिलामेंट कह देता हूं, फिलामेंट, है ना। तो algae जब मल्टी सेलुलर होगी तो ऐसी हो सकती है, फिलामेंटस हो सकती है, इसे हम कहते हैं फिलामेंट। एल सेल्स ऐसे लगे हुए हैं। दूसरा ऑप्शन हो सकता है बेटा, अच्छा फिलामेंट में भी देखो ये भी फिलामेंट है ना, ये भी फिलामेंट, ये फिलामेंट है, तो ये वाला कैसा है, ब्रांच है ना, ब्रांच, ब्रांच फिलामेंट है। तो एनसीईआरटी कहती है algae show variation in form. Form का मतलब सिंगल सेल की algae हो सकती है, मल्टी सेलुलर हो सकती है। मल्टी सेलुलर में एक ऑप्शन है फिलामेंट वाली, दूसरा ऑप्शन है किसी स्लाइमी चीज में काफी सारे algae के सेल्स प्रेजेंट है, मतलब बहुत सारे algae के सेल्स प्रेजेंट है, जुड़े नहीं हुए आपस में, एक चिपचिपी चीज, स्लाइमी चीज उन्हें साथ रखे हुई है, जैसे म्यूसिलेज टाइप की, तो इसे हम कहते हैं कॉलोनियल, इसे हम कहते हैं कॉलोनियल। तीसरा ऑप्शन हो सकता है बेटा हमारे पास, algae क्या करे, थोड़ा सा थैलस बना दे, जिसे हम कहते हैं पैरेन्काइमेटस थैलस, मतलब प्रॉपर एक थैलस बना दे। थैलस का मीनिंग होता है कि हमारे पास बहुत सारा, देखो बहुत सारे फिलामेंट्स मिलते चले गए, क्लियर, एक प्रॉपर स्ट्रक्चर बन गया जिसमें थोड़ी सी डिफरेंशिएशन है। तो हम ये कहेंगे algae show वेरिएशन इन फॉर्म, फॉर्म मतलब सिंगल सेल की हो सकती है, मल्टी सेलुलर में फिलामेंटस, कोलोनियस, थोड़ा सा एडवांस टाइप का मतलब सेल्स जुड़ के थैलस बना सकते हैं, थैलस बना सकते हैं। तो ये इसकी फॉर्म हो गई। दूसरी हम बात कर सकते हैं algae वेरी इन साइज, है ना, algae vary in size. Vary in size का मतलब मेरे पास एक सिंगल सेल की algae है, ध्यान से सुनना बेटा, सिंगल सेल की algae है तो वो तो माइक्रोस्कोपिक होगी ना, आंख से दिखेगी नहीं, इतनी छोटी है कि आंख से नहीं दिख रही। उसका नाम है मान लो क्लमाइडोमोनास। क्या नाम है? क्लमाइडोमोनास। तो हम ये कह रहे हैं कि algae का साइज बहुत वेरी कर रहा है। साइज कैसे वेरी कर रहा है? छोटे साइज की algae है, लेकिन एक 100 मीटर लंबी, 100 मीटर लंबी मेरे पास क्या हो सकती है? ब्राउन algae. तो आपको यह समझ आना चाहिए कि algae का साइज माइक्रोस्कोपिक से लेकर एक मतलब बहुत बड़ी मेरे पास algae के साइज में जा सकता है, है ना, जा सकता है। तो उसे हमने कहा, आ, उसे हमने कहा सिंगल सेल से वो 100 मीटर तक जा सकता है। ये हमने क्या बोला है बेटा? algae वेरी इन साइज बोल दिया। ये चीज क्लियर है? ठीक है। तो algae का साइज और फॉर्म काफी वेरी करती है। तो हम इस चीज में एग्जाम्पल्स के थ्रू भी जा सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल हम क्या पढ़ते हैं बेटा, हमने कहा कि ठीक है algae की फॉर्म वेरिएबल है, फॉर्म वेरिएबल है। इस वेरिएबल फॉर्म में सबसे पहले हम लिख सकते हैं यूनिसेलुलर algae. तो यूनिसेलुलर algae का आपके सिलेबस में जो एग्जाम्पल है वो दो हैं। एक है क्लमाइडोमोनास, क्लमाइडोमोनास ये एक एग्जाम्पल है बेटा, क्या पढ़ोगे इसे? क्लमाइडोमोनास। दूसरा एग्जाम्पल है क्लोरेला, ये सिंगल सेल की algae होती है। दूसरा हमने फॉर्म में बात करी थी कॉलोनियल algae की। किसकी बात करी थी बेटा? कॉलोनियल algae की। तो कॉलोनियल algae में कौन आ जाएगा मेरे पास? कॉलोनियल algae में आ जाएगा वॉल्वॉक्स, ये एग्जाम्पल है ना, वॉल्वॉक्स। और थर्ड मैंने जो बोला था बेटा आपके पास, थर्ड जो मैंने बोला था कॉलोनियल के बाद फिलामेंटस। अब फिलामेंटस में बेटा मेरे पास आप ध्यान से देखना, मैं ऐसे फिलामेंट बना रहा हूं इस तरीके से। तो ये एग्जाम्पल है यूलोथ्रिक्स, एक एग्जाम्पल है। इसके अलावा मैं लिख सकता हूं स्पाइरोगायरा। स्पाइरोगायरा क्लास टेंथ में आपने पढ़ा था फ्रेगमेंटेशन करके, है ना, स्पाइरोगायरा पढ़ा था। तो ये मेरे पास फिलामेंटस है। मेरे पास फिलामेंटस ब्राउन algae भी होती हैं, क्योंकि ये सारे एग्जाम्पल मैंने किस algae के लिखे हैं बेटा? ग्रीन algae के, है ना, ग्रीन algae के। तो फिलामेंटस मेरे पास ब्राउन algae भी होती है और रेड algae भी होती है। तो ये मैं आपको कुछ एग्जांपल्स बता रहा हूं कि ये आप क्या पढ़ रहे हो, ये आप क्या पढ़ रहे हो, कि किस तरीके से आप, आप देखोगे कि फॉर्म वेरिएबल है, है ना, फॉर्म वेरिएबल है। अब हम क्या बात पढ़ेंगे बेटा, हम, हम जो नेक्स्ट इसमें बात पढ़ने वाले हैं वो उसके स्ट्रक्चर की डिटेल पढ़ेंगे। लेकिन आप देख सकते हो ये एनसीईआरटी की डिटेल है कि फॉर्म और साइज algae का हाईली वेरिएबल है। आप देखिए मैं पूरा प्रॉपर एनसीईआरटी सारी बताऊंगा आपको। और वो साइज रेंज कर सकता है सिंगल सेल से लेकर, जो कि क्लेमाइडोमोनास है, कॉलोनियल जा सकता है वॉल्वोक्स, फिलामेंटस, यूलोथ्रिक्स और स्पाइरोगैरा, और मैरीन फॉर्म जैसे कि कैल्प है वो बहुत बड़े प्लांट्स बना सकते हैं। क्लियर, बहुत बड़े प्लांट, बड़े प्लांट का मतलब ये हुआ कि मैसिव प्लांट बॉडी बना देते हैं। अब हम आते हैं बेटा टॉपिक algae के स्ट्रक्चर पे, है ना। algae के स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूं यहां पर मैं। मैं यहां पर आपको बेटा बताऊंगा algae के स्ट्रक्चर की बात कि algae का स्ट्रक्चर कैसा है। देखें, हम स्ट्रक्चर में हमने फॉर्म और साइज पढ़ लिया। हमने क्या पढ़ा बेटा अभी, फॉर्म एंड साइज पढ़ लिया। अब हम क्या पढ़ेंगे, algae के सेल की डिटेल। अब सुनना मेरी बात, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोल रहा हूं। देखो, algae एक यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, क्योंकि plant kingdom है, plant kingdom यूकैरियोटिक है। तो algae एक यू, algae में जो भी सेल है वो यूकैरियोटिक है। भाई यूकैरियोटिक सेल में आप बहुत सारे फीचर पढ़ते हो, जैसे कि यूकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस होता है, है ना, माइटोकॉन्ड्रिया हो सकता है, क्लियर। उसके अलावा राइबोसोम हो सकता है। ये बहुत सारे फीचर्स होते हैं, ऑर्गेनल्स होती हैं बहुत सारी, ER, endoplasmic reticulum, Golgi body, ये सारी ऑर्गेनल्स होती हैं। पर हम क्या करेंगे बेटा, algae को मैं तीन ग्रुप में डिवाइड करता हूं, green algae, brown algae, red algae. मैं क्या करूंगा, सेल की वो डिटेल पढ़ूंगा जो algae में, तीनों algae में अलग होगी। तो मैं सेल की डिटेल वाले टॉपिक में क्या पढ़ूंगा, मैं पढ़ूंगा सेल वॉल। मैं उसकी न्यूक्लियस की डिटेल नहीं पढ़ूंगा क्योंकि तीनों algae में न्यूक्लियस लगभग एक जैसा है, है ना। तो हम पढ़ते क्या है जो अलग है, अलग क्या है, सेल वॉल। सेल वॉल के अलावा मैं पढ़ूंगा बेटा फ्लैजिला, मैं फ्लैजिला पढ़ूंगा, मैं पढ़ूंगा पिगमेंट और स्टोरेज। ये चार पॉइंट्स मैं पढ़ूंगा सेल की डिटेल में, है ना। सेल की डिटेल में मैं इन चार पॉइंट्स को डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ, क्लियर। और वो तीनों algae में कंपैरिजन के थ्रू, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हम सबसे पहला पॉइंट जैसे सेल वॉल की बात करेंगे, तो सेल वॉल क्या होता है, कैसे है, जरा थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए, मान लीजिए मैंने ये एक प्लांट सेल बनाया बेटा, इस तरीके से मैंने क्या करा है, एक प्लांट सेल बनाया। ध्यान से देखना बेटा, मैंने इस तरीके से एक प्लांट सेल बना लिया मान लो, ठीक है। इसके बाहर ये सेल वॉल है, ध्यान से देखना बेटा।
ये मेरे पास सेल वॉल है, ठीक है। तो मैं इसको लिख रहा हूं कौन सी मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, और आउटर लेयर क्या है मेरे पास, सेल वॉल है। ये सेल वॉल है, ठीक है, ये सेल वॉल है। अब ध्यान से देखो मैं क्या बताना चाह रहा हूं। ये जो सेल वॉल है इसको मैं जरा जूम करता हूं, इस सेल वॉल को मैं हल्का सा जूम कर रहा हूं। जूम करने का मतलब थोड़ा सा बढ़ा रहा हूं। तो मुझे ये सेल वॉल ऐसी दिख रही है, देखो ऐसे। इसमें मेरे पास सेलुलोज के ऐसे थ्रेड्स होते हैं इस तरीके से। क्या है बेटा, ये सेलुलोज के थ्रेड्स, सेलुलोज के थ्रेड्स होते हैं। और algae में आउटर साइड में कोई ना कोई केमिकल डिपॉजिट होता है। आउटर साइड मतलब इस सेल वॉल की आउटर साइड में ऐसे थोड़ा सा बाहर की साइड में केमिकल डिपॉजिट होता है। तो हम लिख रहे हैं सेलुलोज के थ्रेड्स होंगे और केमिकल डिपॉजिट होता है आउटर साइड में। केमिकल डिपॉजिट का मतलब कुछ ऐसा केमिकल डिपॉजिट होगा उसकी सेल वॉल की आउटर साइड में। अब मैं जो आपको एक बात बोलूंगा उसको बहुत ध्यान से सुनना। मैं ये कह रहा हूं बेटा कि केमिकल डिपॉजिट हो रहा है आउटर साइड में, और ये केमिकल जो है वो डिपेंड करता है टाइप ऑफ algae में। ये केमिकल एक्चुअल में क्या होता है कि जो थोड़ा बहुत पानी होल्ड कर सके। मैं आपको एक चीज बताता हूं, ओशियन के अंदर, ओशियन है, मान लो ये ओशियन है, ओशियन के अंदर ये algae है मान लो, तो जब लो टाइड होती है तो पानी नीचे आ जाता है और algae सन को एक्सपोज करती है, तो उसकी सेल वॉल में आउटर साइड में कोई ऐसा केमिकल होना चाहिए जो उस पानी को होल्ड कर सके ताकि algae सूखे नहीं। इसके लिए बेटा हमारे पास जो केमिकल होता है, जैसे कि ग्रीन algae में, ग्रीन algae में जो केमिकल है एनसीईआरटी उसको लिखती है पैक्टिन या पैक्टोज, है ना। तो हम ये लिखेंगे, अगर आप सेल वॉल पढ़ो ग्रीन algae की तो उसमें लिखा है इनर साइड में सेलुलोज, आउटर साइड में पैक्टिन। ब्राउन algae में अलग केमिकल होता है पानी होल्ड करने के लिए, तो उसका नाम हमारे पास एल्जिन है। और रेड algae में जो होता है मेरे पास पानी होल्ड करने के लिए काराजीन। और मैंने आपको रीजन भी बताया पानी क्यों होल्ड करना है, ताकि algae सूखे नहीं, क्योंकि algae एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है और एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म कुछ ना कुछ ऐसा अरेंजमेंट करते हैं कि उनके सरफेस पर पानी बना रहे। क्लियर हो गई बात? तो सेल वॉल में मुझे ये डिटेल पढ़नी है। सेल वॉल के बाद जो हम बात करेंगे, देख रहे हो आप किसकी बात करने वाले हैं, फ्लैजिला की। ठीक है, फ्लैजिला की बात करने वाले हैं, ध्यान से सुनना। सेकंड पॉइंट जो हम बात करेंगे बेटा सेल की डिटेल में, वो फ्लैजिला है। अब ये फ्लैजिला क्या होता है, देखो मेरे पास क्या होता है बेटा, एक सिंगल सेल में, मान लो ये कोई सेल बना दिया, इस सिंगल सेल में ये मेरे पास थ्रेड जैसा स्ट्रक्चर होता है जो इस सेल की मूवमेंट में हेल्प करता है। समझो इस बात को। एक्चुअल में क्या होगा, कोई भी सिंगल सेल है, सिंगल सेल, कोई भी सिंगल सेल है, उसमें ये थ्रेड जैसा स्ट्रक्चर सब में नहीं होता, ये थ्रेड जैसा कुछ होता है जो मूवमेंट में हेल्प करता है, थ्रेड लाइक होता है जो किसमें हेल्प करता है, हेल्प करता है मूवमेंट में।
हेल्प इन मूवमेंट, मूवमेंट में हेल्प करता है बेटा। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, और ये मूवमेंट किसमें हो रही है? पानी में। कौन से एनवायरमेंट में? एक्वेटिक एनवायरमेंट में। तो एक्वेटिक एनवायरमेंट में ये मूव करा रहा है, ये मूव करा रहा है। तो इसका मतलब फ्लैजिला एक ऐसा हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है जो सिंगल सेल में मूवमेंट कराता है। अब कुछ बच्चे कहेंगे इसका मतलब तो ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में होगा, नहीं, ये मल्टी सेलुलर में हो सकता है, लेकिन उसकी यूनिसेलुलर स्टेज में। अब ये क्या बात हो गई, मतलब समझो जैसे ह्यूमन है, ह्यूमन में फ्लैजिला कहां होगा? उसके गैमेट्स में, क्योंकि ह्यूमन तो मल्टी सेलुलर है पर उसके बनने वाले गैमेट्स यूनिसेलुलर है, तो ह्यूमन के स्पर्म में फ्लैजिला होता है। समझ आ रही है बात मैं क्या कहना चाह रहा हूं बेटा? तो फ्लैजिला एक सिंगल सेल का फीचर है। फ्लैजिला किसका फीचर है? सिंगल सेल का फीचर है। वो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म में भी हो सकता है और मल्टी सेलुलर में भी हो सकता है। ये चीज समझ आ रही है? और फ्लैजिला का होना, फ्लैजिला का होना बेटा, फ्लैजिला अगर प्रेजेंट है तो उसकी प्रेजेंस की वजह से सेल मोटाइल हो जाता है। मोटाइल का मतलब पानी में अपनी मर्जी से अपनी डायरेक्शन में जा सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो ये एक सेल है और पानी फ्लो कर रहा है इधर, सेल के पास फ्लैजिला है, वो अपनी मर्जी से इधर जा सकता है। अगर उसके पास फ्लैजिला नहीं है तो जिधर पानी ले जाएगा जाना पड़ेगा। तो इस मूवमेंट को हम कह सकते हैं एक्टिव मूवमेंट। एक्टिव मूवमेंट के लिए मुझे फ्लैजिला चाहिए, लेकिन पानी जिधर ले जा रहा है, वाटर जिधर ले जा रहा है, इस मूवमेंट को हम कह रहे हैं बेटा पैसिव मूवमेंट। और पैसिव मूवमेंट के लिए मुझे फ्लैजिला नहीं चाहिए। समझ पा रहे हो? फ्लैजिला नहीं चाहिए। तो एक्टिव मूवमेंट और पैसिव मूवमेंट की हम बात कर सकते हैं फ्लैजिला के थ्रू। तो आपको मैं यही पढ़ाऊंगा कि फ्लैजिला तीनों algae में अलग-अलग है। जैसे अब मैं, मैं आपको ये बताऊंगा कि जो ग्रीन algae है, ग्रीन algae में फ्लैजिला, जैसे मैंने ये सेल बनाया, सेल के इस ऊपर की लोकेशन को एपिकल कहते हैं। एपिकल मतलब ऊपर, ऊपर जैसे किसी चीज के ऊपर को एपिकल कहते हैं। तो फ्लैजिला इसके ऊपर है ऐसे, और दो से लेकर आठ होते हैं ग्रीन algae में, ठीक है। और देख रहे हो साइज दोनों का इक्वल है, तो इक्वल भी होते हैं। आप यही पढ़ोगे ग्रीन algae में। और अगर आप ब्राउन algae की बात करोगे तो ब्राउन algae में फ्लैजिला, मान लो मैंने सेल बना दिया, फ्लैजिला ऐसे साइड में है, देख रहे हो ये बड़ा है और ये छोटा है। साइड में फ्लैजिला को कहते हैं लेटरल। लेटरल का मतलब हुआ साइड में है फ्लैजिला और अनइक्वल है। कैसा है? अनइक्वल। समझ लो इस बात को। इसका मतलब ग्रीन algae और ब्राउन algae में मोटाइल स्टेज होती है। मोटाइल स्टेज का मतलब सेल्स फ्लैजिला की मदद से मूव कर सकते हैं। हम लिख रहे हैं बेटा रेड algae, रेड algae की बात करेंगे, तीन तरह की algae होती है आपके पास, green, brown, red. Red algae में कोई फ्लैजिला नहीं होता। अगर कोई फ्लैजिला नहीं है तो मैं क्या लिखूंगा? नॉन मोटाइल। तो एक बार जरा फ्लैजिला को समराइज करता हूं। फ्लैजिला एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है जो सिंगल सेल के पास होता है। ये यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर दोनों में हो सकता है। यूनिसेलुलर में तो सेल में होगा, मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में जो उसकी सिंगल सेल स्टेज होगी, जैसे for example gamete, gamete single cell होता है, वहां फ्लैजिला हो सकता है। अगर फ्लैजिला होगा तो वो अपनी मर्जी से मूव करेगा, उसे एक्टिव मूवमेंट कहते हैं। ऐसे पैसिव मूवमेंट जो होता है वो कब होती है कि पानी अपने साथ किसी चीज को फ्लो कर रहा है, क्योंकि फ्लैजिला का मतलब वो पानी में होगी चीज। दूसरी बात बेटा, फ्लैजिला का मतलब होता है चीज चल सकती है, उसे कहते हैं मोटाइल। अगर फ्लैजिला नहीं है तो हम वर्ड यूज करते हैं नॉन मोटाइल। क्या बोलते हैं? नॉन मोटाइल। दूसरी बात, ग्रीन algae में अगर कहीं फ्लैजिला होगा, मान लो मैं कहता हूं भाई ये, ये ग्रीन algae है, इसमें फ्लैजिला है, तो फ्लैजिला कितने हो सकते हैं? दो से लेकर आठ, ऊपर की तरफ होंगे और उनकी हाइट, ये चीज लेंथ ये बराबर होगी। अगर ब्राउन algae में फ्लैजिला होगा तो दो होंगे, एक बड़ा होगा एक छोटा, लेटरल अनइक्वल। रेड algae में मेरे पास फ्लैजिला क्या होगा? नॉन मोटाइल। फ्लैजिला क्या होगा मेरे पास? नॉन मोटाइल। तो ये मैं किसकी बात कर रहा हूं बेटा? फ्लैजिला की। मैंने कहा था चार चीजें पढ़नी है। फर्स्ट क्या था बेटा हमारे पास? फर्स्ट था हमारे पास उसकी सेल वॉल, सेकंड था फ्लैजिला, थर्ड हम बात करेंगे उसके पिगमेंट की कि क्या पिगमेंट होता है। ध्यान से देखें बेटा, पिगमेंट की बात कर लेते हैं क्योंकि हम सेल की डिटेल पढ़ रहे हैं। ध्यान से देखें बच्चे, हम बात कर रहे हैं थर्ड पिगमेंट की। पिगमेंट्स क्या होते हैं बेटा? पिगमेंट्स एक ऐसे केमिकल होते हैं जो लाइट को कैप्चर कर सकते हैं। लाइट को क्या कर सकते हैं? कैप्चर कर सकते हैं। तो हम ये समझ रहे हैं बेटा, पिगमेंट एक केमिकल कंपाउंड है, एक केमिकल कंपाउंड है जो क्या कर सकता है, जो लाइट को बेसिकली क्या कर सकता है, कैप्चर कर सकता है। ठीक है, हमारे पास कुछ पिगमेंट्स के नाम लिख रहा हूं। एक मैं लिख रहा हूं क्लोरोफिल। ठीक है बेटा, आपके सिलेबस में क्लोरोफिल की टाइप पढ़नी है आपने। क्लोरोफिल ए हो सकता है, क्लोरोफिल बी हो सकता है, क्लोरोफिल सी हो सकता है, क्लोरोफिल डी हो सकता है, ई भी होता है, पर पढ़ना नहीं है। अब ये अलग-अलग लिख दी मैंने क्लोरोफिल की टाइप। इनमें फर्क क्या है कि ये क्या वेवलेंथ एब्जॉर्ब करते हैं। जैसे आपने पढ़ा है ना, लाइट की वेवलेंथ होती है, तो ये क्या वेवलेंथ एब्जॉर्ब करते हैं, इसमें ये अलग होते हैं। क्लोरोफिल ए अलग वेवलेंथ एब्जॉर्ब करता है, बी अलग करता है, सी अलग करता है, डी अलग करता है। तो ये मेरे पास क्या हो गई, क्लोरोफिल हो गई। ये मेरे पास क्या आ गया, क्लोरोफिल आ गया। अब ध्यान से सुनो बेटा, क्लोरोफिल के अलावा कुछ पिगमेंट्स और होते हैं जिन्हें हम कैरोटिनॉइड्स कहते हैं। कैरोटिनॉइड्स, उसमें दो टाइप आती है, एक आती है कैरोटीन और दूसरे आते हैं जेंथोफिल। ये कुछ पिगमेंट्स के नाम बताएं, पिगमेंट्स की डिटेल आप कहां पढ़ोगे? फोटोसिंथेसिस में। तो ये पिगमेंट्स हैं, और पिगमेंट्स कहां लोकेट होते हैं? Located in chloroplast. Bacteria में क्लोरोप्लास्ट नहीं होता, पर हम algae पढ़ रहे हैं उसमें क्लोरोप्लास्ट होता है। क्लोरोप्लास्ट का एक और नाम प्लास्टिड है ना, क्लियर। जैसे क्लोरोप्लास्ट जो है वो प्लास्टिड ही तो है, प्लास्टिड की और टाइप भी होती है पर क्लोरोप्लास्ट एक प्लास्टिड है। तो ये पिगमेंट के बारे में हम पढ़ेंगे तो हमें ये पढ़ाया जाएगा कि जो ग्रीन algae है उसमें दो तरह के क्लोरोफिल होते हैं, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी। ब्राउन algae में, क्योंकि मैं कह रहा था ना आपको डिफरेंस है इसलिए पढ़ रहे हैं, ब्राउन algae में क्लोरोफिल ए के साथ क्लोरोफिल सी है और रेड algae में क्या है बेटा, क्लोरोफिल ए के साथ <coughs> क्लोरोफिल डी है। समझ आ रहा है? ये तीन है। और एक इंपॉर्टेंट चीज यहां पर यह है बेटा कि ब्राउन algae में एक जेंथोफिल भी होता है, उसका नाम होता है फ्यूकोजेंथिन। मतलब जैसे मैं कह रहा हूं ना कि फ्यूकोजेंथिन क्या है, एक पिगमेंट है, ठीक है, फ्यूकोजेंथिन, ठीक। तो फ्यूकोजेंथिन मेरे पास कहां प्रेजेंट होगा देख लो, मैं बता देता हूं आपको। तो ब्राउन algae में क्लोरोफिल ए के साथ क्लोरोफिल सी है और एक फ्यूकोजेंथिन है। फ्यूकोजेंथिन एक ब्राउन कलर का पिगमेंट होता है, ब्राउन कलर देता है। इसमें रेड कलर का पिगमेंट होता है जिसका नाम फाइकोइरिथ्रिन है, है ना, फाइकोइरिथ्रिन। तो ये चीज आपको समझ आनी चाहिए कि algae में पिगमेंट भी वेरी कर रहे हैं ना, वेरी कर रहे हैं और वो अलग-अलग वेवलेंथ एब्जॉर्ब करते हैं। इसके बाद बेटा मैं बात करता हूं स्टोरेज की, है ना। algae में क्या चीज और वेरी करती है? स्टोरेज। क्या वेरी करती है? स्टोरेज। मेरी बात सुनना ध्यान से, फर्क क्या होता है देखो। ऑल algae तीनों कौन कौन सी? ग्रीन, ब्राउन एंड रेड, ये तीनों फोटोसिंथेटिक हैं। तो फोटोसिंथेटिक algae में फूड किस फॉर्म में बनेगा? सोचो, फूड जो बनेगा food form in in glucose, है ना, किस फॉर्म में बना? ग्लूकोज की फॉर्म में, है ना, क्लियर, ग्लूकोज की फॉर्म में। पर स्टोरेज फॉर्म अलग है। क्या अलग है बेटा? स्टोरेज फॉर्म डिफर कर रही है, ये डिफर कर रही है। मेरी बात समझो ध्यान से, मैं क्या बोल रहा हूं। सारे प्लांट्स खाना ग्लूकोज की फॉर्म में बना सकते हैं, बनाते हैं, बेसिकली किस फॉर्म में स्टोर करते हैं ये डिफर करती है। तो ग्रीन algae में तो नॉर्मल स्टार्च स्टोर हो जाता है, ग्रीन algae में कार्बोहाइड्रेट किस फॉर्म में स्टोर हो जाता है? स्टार्च। ब्राउन algae में स्टार्च की एक अलग फॉर्म है जिसे हम कहते हैं laminarian starch, clear, laminarian starch, ठीक है। इसके अलावा एक और हमारे पास केमिकल होता है, कार्बोहाइड्रेट ही है, उसे मैनिटॉल कहते हैं।
मैनिटॉल, है ना। और रेड algae में बेटा, रेड algae में मेरे पास है फ्लोरिडियन स्टार्च। तो ये आप समझो कि सारी algae बनाता है खाना किस फॉर्म में है, ग्लूकोज की फॉर्म में। फर्क कहां है, स्टोरेज फॉर्म। तो ये चार पॉइंट्स हैं जो algae में आपको कंपैरिजन में याद रखने हैं, सेल वॉल, फ्लैजिला, पिगमेंट और स्टोरेज। उसी पे हम लोग डिस्कशन में आगे जाएंगे, क्लियर। और मैं एनसीईआरटी में देख भी सकता हूं कि algae में, अ, क्या चीजें थी, है ना, हम लोग वेरिएबल वगैरह पढ़ चुके हैं। अब मैं आपको क्या बताऊंगा, न्यूट्रिशन। सबसे पहले मैंने क्या कहा था आपको, इस चैप्टर में सारे में हम क्या पढ़ेंगे, फर्स्ट हम पढ़ेंगे क्या, अ, आपका हैबिटाट, सेकंड स्ट्रक्चर, थर्ड हम पढ़ रहे हैं न्यूट्रिशन। अब न्यूट्रिशन के लिए कॉन्सेप्ट सुनो क्या पढ़ रहे हैं। देखो पूरे plant kingdom में यही न्यूट्रिशन मिलता है, ध्यान से सुनना। न्यूट्रिशन क्या है, मैं लिख रहा हूं यहां पर, कंप्लीट plant kingdom जो है, कंप्लीट plant kingdom सारे ग्रुप, उसमें एक ही टाइप का न्यूट्रिशन है, सेम टाइप ऑफ न्यूट्रिशन। कौन सी टाइप है बता रहा हूं, कौन सी टाइप है ध्यान से सुनना बेटा। देखो हमारे पास क्या होता है, फोटोसिंथेसिस दो स्टेप में होता है। स्टेप वन ये होता है कि पानी ब्रेक करता है और एक कंपाउंड है मान लो एक्स, उसको अपनी हाइड्रोजन दे देता है ऐसे, और ऑक्सीजन फ्री कर देता है। इसे हम कहते हैं लाइट रिएक्शन। मैं रिपीट कर रहा हूं, सारे प्लांट में इसी तरीके से चलता है कि ये जो पानी है ये ब्रेक करता है, अपनी हाइड्रोजन इस कंपाउंड एक्स को दे देगा और एक ऑक्सीजन बनाएगा जो बाई प्रोडक्ट होगा, बाई प्रोडक्ट होगा। वो इसलिए कर रहा है ये चीज क्योंकि CO2 को रिडक्शन करनी पड़ती है ग्लूकोज बनाने के लिए। मतलब ये जो हाइड्रोजन पानी से यहां आया है, इस हाइड्रोजन को CO2 को देकर मुझे ये बनाना पड़ता है। आप देख रहे हो ये रिडक्शन है, यहां पर हाइड्रोजन आई है ना सी कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, ये रिडक्शन है। तो इसके लिए मुझे हाइड्रोजन कौन देता है, इसके लिए हाइड्रोजन मुझे ये एक्सेस देता है जिसपे ये हाइड्रोजन पानी से आई और साथ में मेरे पास फिर वापसी एक्स बन जाता है। इसे हम कहते हैं डार्क रिएक्शन। आपने यही चीजें रिलेट करके, अ, टेंथ की एनसीईआरटी में, अ, लाइफ प्रोसेस में पढ़ा था। मैं यहां पर यह बताना चाह रहा हूं कि फोटोसिंथेसिस के दो स्टेप होते हैं, लाइट और डार्क रिएक्शन। लाइट रिएक्शन में पानी ब्रेक करता है, ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट बनता है। डार्क रिएक्शन में CO2 का रिडक्शन से ग्लूकोज बनती है। क्लियर? पूरे plant kingdom में यही फोटोसिंथेसिस होती है और इस फोटोसिंथेसिस में बाई प्रोडक्ट क्या है बेटा? बाई प्रोडक्ट ऑक्सीजन है।
इसीलिए इसे हम कहते हैं ऑक्सीजेनिक, ऑक्सीजेनिक, ऑक्सीजन बनाने वाली फोटोसिंथेसिस। तो पूरे plant kingdom में यही फोटोसिंथेसिस होती है, इसलिए हम न्यूट्रिशन का टॉपिक नहीं पढ़ते ज्यादा, क्योंकि एक ही जैसा है। इसके लिए एक चैप्टर है प्लांट फिजियोलॉजी में, फोटोसिंथेसिस इन हायर प्लांट, वहां डिटेल पढ़ेंगे। लेकिन अभी आपने सिर्फ ये समझना है, चाहे algae हो, ब्रायोफाइट हो, टेरिडो हो, जिम्नो हो, एंजियोस्पर्म हो, सब में एक ही टाइप की न्यूट्रिशन होती है कि वो पानी को तोड़कर ग्लूकोज बनाने में वो हाइड्रोजन यूज करते हैं। है तो वो फोटो ऑटोट्रॉफ, फोटो का मतलब लाइट की प्रेजेंस में होगा, लेकिन कॉमन टाइप का न्यूट्रिशन है, इसलिए न्यूट्रिशन की डिटेल ज्यादा आगे तक नहीं ले जाते। फिर हम क्या पढ़ेंगे बेटा, अब हम बात करने वाले हैं algae के रिप्रोडक्शन की, है ना, algae के रिप्रोडक्शन की। जब भी हम रिप्रोडक्शन की बात करते हैं बेटा, तो हम नॉर्मली जो हेडिंग्स पढ़ते हैं, हम एसेक्सुअल और सेक्सुअल की बात करते हैं, ठीक है, एसेक्सुअल और सेक्सुअल की बात करते हैं। तो हम क्या करते हैं, हम ये कहते हैं कि algae के रिप्रोडक्शन को आप तीन टाइप में रख सकते हो, जिसमें पहली दो टाइप मिलती जुलती है, ठीक है। एक जिसे मैं कह सकता हूं वेजिटेटिव। वेजिटेटिव का मतलब होता है कि, अ, स्ट्रक्चर जो है मेरे पास, स्ट्रक्चर जो है उसमें कोई प्रॉपर सेल डिवीजन नहीं हो रही, डायरेक्टली किसी पार्ट से कोई नया प्लांट बन जाए। जैसे कि algae का ये थैलस है, ध्यान से सुना, algae का ये थैलस है, ठीक है। देखो मैं एक काम करता हूं, इसमें कंफ्यूजन ना हो आपको, तो इसको दो ही पार्ट में ले लेते हैं, है ना, दो पार्ट में, दो टाइप में ले लेते हैं। ध्यान से देखना बेटा, हम ये कर लेते हैं कि रिप्रोडक्शन को दो पार्ट में ले लेते हैं, एक ले लेते हैं एसेक्सुअल और दूसरी ले लेते हैं सेक्सुअल, ठीक है। जब हम, क्योंकि फंजाई में इसको ये तीन पार्ट में बताता है, तो मैं इसको वहां से रिलेट कर रहा था। एसेक्सुअल में एक टाइप है मेरे पास फ्रेगमेंटेशन, ये आपने स्पाइरोगैरा के लिए पढ़ा था फ्रेगमेंटेशन। जरा देखो क्या होगा, मान लो आपके पास ये algae का फिलामेंट है, ये algae का फिलामेंट है, ठीक है, ये algae के फिलामेंट्स हैं ऐसे। अगर ये छोटे-छोटे पार्ट्स में ब्रेक कर जाए तो हर पार्ट एक नया थैलस बना देगा, और नए थैलस बनाने के लिए वो क्या करेगा, डिवीजन, माइटोसिस टाइप से। तो फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, अगर algae का ये पार्ट टूट जाए तो नया प्लांट का पार्ट बना सकता है। और ये एसेक्सुअल क्यों है, क्योंकि इसमें माइटोसिस इन्वॉल्व होगी, अगर होगी तो कोई मतलब वेरिएशन नहीं आएगी। दूसरा तरीका बेटा algae में क्या होता है, उसे कहते हैं हम स्पोर फॉर्मेशन। स्पोर फॉर्मेशन, अब ये स्पोर फॉर्मेशन कैसे होगा थोड़ा सा समझना इसको, यहां पर, यहां बता रहा हूं, ध्यान से देखना। देखो ये स्पोर फॉर्मेशन ऐसे होगा। ये algae का एक फिलामेंट है ऐसे, इसमें ये न्यूक्लियस है। होता ये है बेटा, इस फिलामेंट के अंदर मान लो कुछ सेल्स थे, ये सेल्स थे, इन सेल्स के अंदर माइटोसिस से और सेल्स बन जाते हैं। मतलब ये एक सेल के अंदर, इस सेल के अंदर मान लो ये वाला सेल था, माइटोसिस से और सेल बन जाते हैं, ठीक है, और सेल बन जाते हैं। इन सेल्स को हम नाम दे देते हैं स्पोर, ठीक है। जरा नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं कि हम लोग क्या बात कर रहे हैं बेटा, ध्यान से सुनेंगे हम क्या बात कर रहे हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं एक बार जरा फटाफट से। मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे एसेक्सुअल होती है algae में, ध्यान से देखना। मैं ये बता रहा हूं कि एसेक्सुअल के लिए हमने क्या बात करी बेटा, एसेक्सुअल के लिए हमने क्या बात करी, हमने कहा कि एसेक्सुअल का एक मेथड तो क्या था हमारे पास, फ्रेगमेंटेशन। एक मेथड फ्रेगमेंटेशन था, है ना, फ्रेगमेंटेशन। सेकंड मेथड हमने क्या बोला बेटा, सेकंड मेथड क्या बोला हमने, हमने कहा कि स्पोर बनेंगे। स्पोर कैसे बनेंगे, ये algae का फिलामेंट है, ये algae का क्या है, फिलामेंट है ना, नॉर्मल algae है मतलब फिलामेंट है। इस फिलामेंट के इस सेल के अंदर, इस सेल की बात कर रहा हूं, कोई भी सेल में अगर कंडीशन बेटर हो तो वो सेल डिवाइड करके अंदर ही कई सेल्स बना देता है, अंदर ही कई सेल्स बना देता है ऐसे। इन सेल्स को हम क्या बोल देते हैं, स्पोर्स। क्या बोल देंगे, स्पोर्स। ऐसे बन गए, ठीक है। सबसे पहले तो समझो स्पोर क्या होता है, सिंगल सेल की चीज होती है स्पोर। स्पोर यूनिसेलुलर होता है बेटा, ठीक है। अगर उस स्पोर पे फ्लैजिला लगा हो, फ्लैजिला लगा हो तो उसे जू स्पोर कह सकते हैं। जू का मतलब होता है एनिमल ना, जू में क्या मिलता है, एनिमल। एनिमल मतलब चलने वाला। तो एक ऐसा स्पोर जिसपे फ्लैजिला हो, ये देख रहे हो फ्लैजिला हो, तो उसे कहते हैं जू स्पोर। और एक ऐसा स्पोर जिसपे फ्लैजिला ना हो उसे ए प्लेनोस्पोर कहते हैं। तो आपके सिलेबस में स्पोर की दो टाइप पढ़नी है आपने। एक ऐसा स्पोर जो मोटाइल है, मोटाइल मतलब उसमें फ्लैजिला है, उसे जू स्पोर कहते हैं। और अगर कोई नॉन मोटाइल है जिसमें फ्लैजिला नहीं है उसे हम बोलते हैं ए प्लेनोस्पोर। उसे हम क्या बोलते हैं बेटा, ए प्लेनोस्पोर। तो देखो कैसे रिप्रोडक्शन हो रही है। ये algae का फिलामेंट है, दिस वन इज algae का फिलामेंट। इस algae के फिलामेंट ने सेल्स ने डिवाइड करके खूब सारे स्पोर बना लिए। अब ये स्पोर इस फिलामेंट में से बेटा रिलीज हो जाएंगे। रिलीज होने का मतलब ये फिलामेंट ऐसे टूट जाएगा, इसमें से ये स्पोर्स ऐसे रिलीज हो गए। और देख रहे हो इसमें, इसमें बेसिकली क्या है स्पोर्स में, इन स्पोर्स में फ्लैजिला है। इसका मतलब ये जो स्पोर निकले हैं वो जू स्पोर निकले हैं। देखो जूस्पोर किसमें होते हैं? पानी में। algae कहाँ रहती है? पानी में, है ना, पानी में। तो इसका मतलब ये होता है कि algae मेनली कौन से स्पोर बनाती है? मेनली जूस्पोर बनाती है। क्यों जूस्पोर बनाती है? क्योंकि algae पानी में मिलती है। लेकिन कोई ऐसी algae बताओ जो जूस्पोर नहीं बना सकती, वो वो algae होगी जिसमें फ्लैजिला नहीं होता, हम कहेंगे रेड algae. समझ आ रहा है? अभी हमने जस्ट पढ़ा। तो हम यहां पर ये कह रहे हैं बेटा, algae का फिलामेंट था, उस algae के फिलामेंट में से ऐसे स्पोर निकल आए, इन्हें हमने क्या नाम दे दिया? जूस्पोर नाम दे दिया। अब इन जूस्पोर से, जैसे ये जूस्पोर है, इस जूस्पोर को एनसीईआरटी लिखते हैं जर्मिनेट कर रहे हैं। जर्मिनेट का मतलब है डिवाइड करना, है ना। कभी भी अगर आपको लिखा हो कि ये स्पोर जर्मिनेट कर रहा है, इसका मीनिंग होता है वो स्पोर डिवाइड कर रहा है। डिवाइड करके वो स्पोर और फिलामेंट बना देगा, जैसे डिवाइड करता चला जाएगा और इस स्पोर से क्या बन जाएंगे? फिलामेंट। और ये साइकिल ऐसी पूरी दिखेगी आपको। तो इसका मतलब हम क्या बता रहे हैं, algae एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एक तो फ्रेगमेंटेशन से करती है, दूसरा spore. Spore can be of two type, without flagella is aplanospore, this one non motile, with flagella zoospore होते हैं। तो algae के किसी फिलामेंट के सेल में काफी सारे सेल्स बन जाते हैं और वो सेल्स जब ये टूटता है फिलामेंट का सेल तो ये निकलते हैं बाहर और जर्मिनेट करके दोबारा फिलामेंट बना सकते हैं। क्लियर? तो ये एक टाइप है किसकी? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की, किसके अंदर? algae के अंदर। और हम क्या पढ़ सकते हैं बेटा, हम क्या पढ़ सकते हैं <coughs> algae में अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की भी बात कर सकते हैं ना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जब आप पढ़ते हो तो क्या डिटेल आप याद रखते हो? याद करो, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आप क्या याद रखते हो बेटा? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके थ्रू होती है? बाई गैमेट्स, गैमेट फ्यूज होते हैं ना। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होती है बेटा? बाई गैमेट्स होती है ना, बाई गैमेट्स होती है। और गैमेट्स फ्यूज करके क्या बनाते हैं? Gametes fuse to form zygote. Gamete तो भाई जाइगोट बनाते हैं। तो जरा एक बार देख लेते हैं बेटा, algae में क्या होता है। algae में क्या होता है बेटा, गैमेट्स में भी टाइप मिल जाती है। कैसे? ऐसा होता है कई बार कि गैमेट जो होते हैं उनके साइज, बेसिकली मॉर्फोलॉजी की बात कर रहा हूं, सेम मॉर्फोलॉजी, मॉर्फोलॉजी यहां पर बात कर रहे हैं साइज को लेके। साइज जो होता है वो एक जैसा होता है, ऐसा देख रहे हो, ये सेम देखो, ये गैमेट है, ऐसे ये भी गैमेट है, देख रहे हो, ये एक जैसे दिख रहे हैं, इन्हें हम कहते हैं आइसोगैमेट। तो कुछ algae होती है जो गैमेट बनाती है वो सारे एक जैसे होते हैं, उनमें मेल फीमेल गैमेट नहीं होता, उसे कहते हैं आइसोगैमेट। अब आइसोगैमेट में क्या हो सकता है, ये दोनों नॉन मोटाइल है ना, दोनों में फ्लैजिला नहीं है लेकिन है एक जैसे। और ऐसा भी हो सकता है कि दोनों में फ्लैजिला हो, ये दोनों गैमेट में जो फ्यूज करेंगे उनमें फ्लैजिला हो, तो हम लिखेंगे बोथ मोटाइल। तो आइसोगैमेट का मतलब गैमेट की मॉर्फोलॉजी सेम है, दोनों मोटाइल नॉन मोटाइल हो सकते हैं, दोनों मोटाइल हो सकते हैं। ये क्वेश्चन बेटा नीट में कम से कम तीन से चार बार आया है। आइसोगैमस नॉन मोटाइल का एग्जाम्पल स्पाइरोगायरा है। ये वो algae है जो आइसोगैमस है। आइसोगैमस मतलब सेम साइज के गैमेट बनते हैं लेकिन फ्लैजिला नहीं है। क्लियर हो गई बात? ठीक है, ये चीज कई बार पूछी हुई है। ऐसे ही बेटा हमारे पास एन आइसोगैमस हो सकता है। एन आइसोगैमस का मतलब होगा एक गैमेट बड़ा ऐसे और एक गैमेट छोटा, दोनों मोटाइल या दोनों नॉन मोटाइल, इसे हम कहेंगे एन आइसोगैमस। एन आइसोगैमस का मतलब मॉर्फोलॉजी डिफर करेगी, मॉर्फोलॉजी क्या करेगी, डिफर करेगी, है ना, डिफर करेगी। फिर थर्ड हम बात करेंगे बेटा ऊगैमस की। थर्ड हम बात कर रहे हैं किसकी, ऊगैमस की, है ना, ऊगैमस की। ऊगैमस में क्या होता है, ध्यान से सुनना। ऊगैमस में क्या होता है, एक बड़ा गैमेट होता है, इसे हम नाम दे देते हैं फीमेल गैमेट, और उसमें कोई फ्लैजिला नहीं होता, नॉन मोटाइल। जब आपने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ी थी क्लास टेंथ में तो आपने ये पढ़ा था एक गैमेट पर फूड रिजर्व देते हैं जो बड़े साइज का होता है उसे हम कहते हैं फीमेल गैमेट, दूसरा छोटे साइज का होता है उसे हम क्या कहते हैं, मेल गैमेट। और एनसीईआरटी लिखती है ऊगैमस में नॉर्मली मेल गैमेट मोटाइल होता है, मतलब उस पर मेरे पास फ्लैजिला होता है। ये छोटा होता है, इनके नंबर ज्यादा होंगे, ये मूव करके जाएगा इसके पास, इसे ऊगैमस कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, ऊगैमस। अब मैं इनके एग्जांपल्स यहां ना बता के इनके algae के ग्रुप में बताऊंगा कि कौन सा आइसोगैमस है, एन आइसो और ऊगैमस। वही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए। ये चीज समझ आ रही है? वही टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको आना चाहिए। क्लियर? आइसोगैमस, एन आइसोगैमस, ऊगैमस की हम लोग बात करने वाले हैं। अब हम लोग नेक्स्ट जो इसमें बात करेंगे बेटा, नेक्स्ट जो इसमें बात करने वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं टॉपिक बेटा, ये देख लो एनसीईआरटी से हमने जस्ट पढ़ा, मैंने कहा एग्जांपल सभी डिस्कस करेंगे, तो उससे पहले देख लो हम क्या कह रहे हैं बेटा, algae वेजिटेटिव एसेक्सुअल सेक्सुअल, मैंने कहा था इन दोनों को साथ ले लेते हैं, नहीं तो वेजिटेटिव का एग्जाम्पल फ्रेगमेंटेशन है जैसा कि फंजाई में है, एसेक्सुअल में आप स्पोर्स पढ़ सकते हो, और हमने लिखा है ना मोस्ट कॉमन कौन से हैं, जू स्पोर, सही है। और जर्मिनेट का मतलब होता है डिवाइड करके नई algae बना सकता है। और हम ये कह रहे हैं रिप्रोडक्शन देखो सेक्सुअल कैसे हो सकती है, हम कह सकते हैं सिमिलर साइज के होंगे आइसोगैमस, और देख रहे हो इसमें नॉन मोटाइल में स्पाइरोगैरा दे रखा है, नॉन मोटाइल मतलब जिसमें फ्लैजिला नहीं है। एन आइसोगैमस हो सकते हैं, यूडोरिना ऐड हुआ था, ठीक है, एनसीईआरटी में, और ऊगैमस में ये दो दे रखे हैं, वॉल्वोक्स और फ्यूकस। इसके एग्जाम्पल्स अभी करेंगे हम ग्रुप में जाके। क्लियर? अब मैं आपको क्या बता रहा हूं बेटा, algae की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात कर रहे हैं, ठीक है, algae के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की, क्योंकि हमने जब टॉपिक स्टार्ट किया था हमने कहा था किस सीक्वेंस में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्या चीज बेटा, सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, ध्यान से सुनो। सबसे पहले हम पढ़ेंगे उसका हैबिटाट, स्ट्रक्चर, ठीक है, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर और साथ में सेल की डिटेल। थर्ड चीज क्या पढ़ने वाले थे हम लोग, न्यूट्रिशन। फोर्थ हमने रिप्रोडक्शन पढ़ना था। फिफ्थ हम पढ़ते हैं इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। तो algae की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस कंबाइन तीनों ग्रुप की बता रहा हूं। सबसे पहले एनसीईआरटी लिखती है algae जो है बेटा एक तरीके से फोटोसिंथेसिस करती है। तो फोटोसिंथेसिस जब करती है तो हम ये कहते हैं कि more than fifty percent, more than fifty percent CO two fix करती है algae, fix by algae in marine environment. तो मैरीन एनवायरनमेंट में मोर देन 50% CO2 कौन फिक्स करता है, algae फिक्स करता है, ये एनसीईआरटी लिखती है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस करती है। फोटोसिंथेसिस से क्या बढ़ती है, ऑक्सीजन इंक्रीज करती है पानी में, क्लियर, क्योंकि algae पानी में है, फोटोसिंथेसिस करके क्या करेगी, ऑक्सीजन इंक्रीज करेगी। थर्ड इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है कि फूड चेन का पार्ट है। फूड चेन का पार्ट होने का क्या मतलब हुआ, algae क्या करेगी, फूड चेन में एक तरीके से आ, मतलब खाना प्रोवाइड कर रही है एक्वेटिक लाइफ को। एक्वेटिक लाइफ में भी एनिमल्स होते हैं, तो फूड चेन हमेशा किससे चलेगी, स्टार्ट होगी ऑटोट्रॉफ से, तो वो फूड चेन का पार्ट है। फोर्थ हम ये कह सकते हैं बेटा, कुछ algae को खाया जाता है, तो some algae like Laminaria and Sargassum, clear, इनको हम क्या करते हैं, एडिबल है। क्या है, एडिबल। और लगभग सेवन जीनस है, सेवेंटी जीनस हैं जो एडिबल होते हैं, उनमें से ये दो लिखे हैं हमने यहाँ पे, क्लियर। तो हम ये कह रहे हैं बेटा algae मेरे पास क्या होती है, एडिबल होती है, कुछ algae को खाया जाता है। उसके बाद क्या होगा बेटा, some algae produce chemical, produce chemical जो पानी एब्जॉर्ब कर सकते हैं। हमने बात भी करी थी, कैन एब्जॉर्ब वाटर, ऐसे केमिकल को हम नाम देते हैं हाइड्रोकोलॉइड। क्या नाम देंगे, हाइड्रोकोलॉइड। तो कुछ algae है जो केमिकल बनाती है जिनको हम नाम देते हैं बेटा हाइड्रोकोलॉइड, और ये केमिकल क्या करते हैं, पानी एब्जॉर्ब होल्ड कर सकते हैं। उनके नाम है मेरे पास एल्जिन, जो कि ब्राउन algae में मिलता है, और काराजीन, काराजीन जो कि मेरे पास रेड algae में मिलता है। किसमें मिलेगा? रेड algae में। तो ये कुछ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है जो एनसीईआरटी से हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसको इसके अलावा बेटा क्या होता है, algae में एक केमिकल मिलता है algae से, रेड algae से, उसे हम कहते हैं अगार। अगार क्या है बेटा, एक केमिकल है, कार्बोहाइड्रेट है एक तरीके से, ऑब्टेन फ्रॉम रेड algae, और रेड algae से मिलता है। और बेसिकली उस रेड algae का नाम भी मेंशन है जिलिडियम करके, उससे मिलता है। ये अगार क्या करता है, ये सॉलिडिफाइंग एजेंट होता है, चीज को सॉलिड बना, पानी में डालो सॉलिड बना देगा। तो ये यूज होता है किसमें, यूज इन मेकिंग जेलीज, ये जेलीज बनाने के लिए, आइसक्रीम बनाने के लिए, क्योंकि वहां सॉलिड करना पड़ता है उस चीज को। दूसरा बेटा कल्चर के लिए, माइक्रोब्स का कल्चर। हम लोग क्या करते हैं, बैक्टीरिया को, जैसे एक ये पेट्री प्लेट होती है, इसमें पानी के साथ अगर आप, सॉरी मीडियम के साथ आप अगार डाल दो तो वो जम जाएगा, तो उस पर आप बैक्टीरिया ग्रो कर सकते हो। तो माइक्रोब्स को ग्रो करने को कहते हैं कल्चर, या किसी को ग्रो करने को कहते हैं आर्टिफिशियल कंडीशन में कल्चर। तो माइक्रोब के कल्चर में हम यूज कर सकते हैं। ये पेट्री प्लेट होती है जिसपे आप ये काम कर सकते हो ना, पेट्री प्लेट होती है, इस पे आप ये काम कर सकते हो। इसके अलावा हमारे पास और जो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है वो ये है बेटा कि ये एक्चुअल में है तो साइनोबैक्टीरिया, पर यहां लिखा हुआ है एनसीईआरटी ने स्पिरुलिना क्या है बच्चे, सोर्स होता है प्रोटीन का, मतलब ये प्रोटीन का सोर्स है। उसके अलावा ये ऑक्सीजन भी बनाता है, क्योंकि फोटोसिंथेसिस कौन से वाली है, ऑक्सीजन बनाने वाली। तो ये दोनों जो हैं, इस दोनों की वजह से स्पिरुलिना को यूज करते हैं, यूज बाय स्पेस ट्रैवलर। ये इसको साथ ले जाते हैं, वहां पर ये क्या करता है, ऑक्सीजन बना लेता है उनके लिए, साथ में उसको एज अ प्रोटीन सोर्स वो खा लेते हैं। तो ये हमने जो बताई वो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस थी किसकी, algae की। अब हम क्या करेंगे बेटा, algae की तीन टाइप्स हैं, उन तीनों टाइप्स को डिटेल में पढ़ेंगे, उनके बारे में जानेंगे कि बेसिकली वो क्या है। क्लियर, उन तीन टाइप्स के बारे में जानेंगे। आप देख लीजिए इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस जो एनसीईआरटी बता रही है। हमने कहा था अर्थ पर algae फोटोसिंथेसिस के थ्रू, है ना, ऑक्सीजन बेसिकली फिक्स करती है, बेसिकली। क्लियर। हम लोग क्योंकि हम ये मान रहे हैं कि मैरीन पानी ज्यादा है तो मैक्सिमम जो है मैरीन में फिक्स कर रही है algae. क्लियर, सही है। उसके बाद डिसॉल्व ऑक्सीजन इंक्रीज करती है, फूड चेन है ना, प्राइमरी प्रोड्यूसर है, फूड चेन का पार्ट है। उसके बाद लेमिनेरिया और सारगेसम एडिबल है। उसके बाद एल्जिन मिलता है, काराजीन देख रहे हो रेड algae से, क्लियर, एल्जिन और काराजीन हमें मिलता है यहाँ पर, हमने लिखा रेड algae से मिल रहा है ये। क्लियर, ये चीज समझ आ रही है बेटा आपको। उसके बाद अगार मिलता है जो उसको माइक्रोब्स को ग्रो करने में, आइसक्रीम और जेलीज बनाने में। और स्पिरुलिना जो सिंगल सेल की algae है उसको यूज करते हैं स्पेस ट्रैवलर। ठीक है, तो अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, algae की क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे।
और तीन ग्रुप में उसे डिवाइड करेंगे। ध्यान से सुनो, तीन ग्रुप में डिवाइड करेंगे। सबसे पहला ग्रुप रहेगा हमारे पास ग्रीन algae, जिसे हम क्लोरोफाइसियाई कहते हैं। ठीक है, ध्यान से सुनना बेटा, और मैं जो सीक्वेंस फॉलो करूंगा, क्योंकि हमने अभी कुछ डिटेल्स पढ़ ली हैं, तो हमारे पास सबसे पहला ग्रुप है ग्रीन algae, जिसका नाम है क्लोरोफाइसियाई। आप क्या करेंगे, इन तीनों को कंपेयर करके पढ़ेंगे, green algae, brown algae, red algae को। तो जरा एक बार आ जाते हैं ग्रीन algae पे बात करते हैं। सबसे पहले इसके हैबिटाट की, ये कहां मिलती है मुझे। तो ग्रीन algae मेरे पास फ्रेश वाटर होती है ज्यादा, fresh water mainly, but, but हमारे पास क्या होगा, मैरीन ऑल्सो। ठीक है, मैरीन ऑल्सो। ये ग्रीन algae को लेके बता रहा हूं। फिर हम बात करते हैं ग्रीन algae के स्ट्रक्चर की। देखो वही सीक्वेंस फॉलो कर रहा हूं मैं, स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। अगर मैं ग्रीन algae के स्ट्रक्चर की बात करता हूं बेटा, ग्रीन algae के स्ट्रक्चर की बात करता हूं, तो मैं क्या बता रहा हूं आपको यहां पे स्ट्रक्चर में मैं कहूंगा कि अगर मैं फॉर्म देखूं ग्रीन algae में, तो ग्रीन algae यूनिसेलुलर भी है, तो यूनिसेलुलर में आएगा क्लोरेला और क्लेमाइडोमोनास। देख रहे हो ये क्लोरेला और क्लेमाइडोमोनास। क्लोरेला पर कोई फ्लैजिला नहीं है, क्लेमाइडोमोनास में दो फ्लैजिला होता है, तो ये मोटाइल हो गया और ये क्या हो गया, नॉन मोटाइल। तो ये क्वेश्चन भी था neet 2018 में था कि नॉन मोटाइल ग्रीन algae का ऐसा एग्जांपल करके पूछा था, that is chlorella, chlorella and this is Chlamydomonas. Motile non motile कैसे डिसाइड होता है, फ्लैजिला पे। उसके बाद हम लिख सकते हैं filamentous. Now what is filamentous, ऐसा कुछ इस तरीके का, इसको हम फिलामेंट कह रहे हैं। तो फिलामेंटस दो है हमारे पास ऐसे, एक यूलोथ्रिक्स हो सकता है और दूसरा मेरे पास होगा बेटा स्पाइरोगैरा। एक और एग्जाम्पल होता है फिलामेंटस का, उसका नाम क्लैडोफोरा होता है, जो इस चैप्टर में नहीं लिखा, फोटोसिंथेसिस वाले में लिखा हुआ है। क्लियर, फिलामेंटस है। थर्ड हमारे पास होता है बेटा कॉलोनियल algae. कॉलोनियल algae का क्वेश्चन 2017 नीट में आया था, ठीक है। तो कॉलोनियल का एग्जाम्पल है हमारे पास वॉल्वॉक्स। क्या एग्जाम्पल है, वॉल्वॉक्स, ठीक। तो एग्जाम्पल्स बेटा साथ के साथ करने हैं इसके, क्लोरेला, क्लेमाइडोमोनास, यूलोथ्रिक्स, ये वाले। वॉल्वॉक्स में क्या होता है, सेल्स होते हैं ऐसे और वो सारे मिलके ऐसे इकट्ठे रहते हैं। कॉलोनी और मल्टी सेलुलर में डिफरेंस होता है बेटा, मल्टी सेलुलर में सेल्स एक दूसरे की हेल्प करते हैं, कॉलोनी में साथ रहते हैं, may be not helping each other, ठीक है। एंड फोर्थ बेटा हमारे पास हम कह सकते हैं थोड़ा सा एडवांस थैलस है, मतलब एडवांस थैलस का मतलब थैलस में थोड़ी सी डिफरेंशिएशन है। उसका एग्जाम्पल है कारा।
क्या एग्जांपल है? कारा। चारा नहीं पढ़ना, इसको कारा पढ़ना है, है ना, ठीक है। तो ये तो हो गई इसकी फॉर्म, और साइज भी बेटा वेरी कर सकता है, लेकिन हमें मेनली फॉर्म पे बात कर ली। अब जब हम स्ट्रक्चर पे पढ़ रहे हैं तो हम ग्रीन algae के सेल की डिटेल भी तो पढ़ेंगे स्ट्रक्चर में, क्योंकि मैं कंपैरिजन करूंगा तीनों को। अभी सेल की डिटेल की बात कर रहे हैं बेटा, तो सेल की डिटेल में सबसे पहले सेल वॉल। तो एनसीईआरटी ने बोला है सेल वॉल को लेके ग्रीन algae की, ध्यान से सुनो क्या बोला है। उसने बोला है कि सेल वॉल में इनर सेलुलोज है और आउटर क्या है बेटा, पैक्टिन। ये बात हमने करी थी, आउटर पैक्टिन है और सेल वॉल रिजिड है। एनसीईआरटी कहती है सेल वॉल रिजिड है, है ना। ये सेल वॉल की डिटेल हो गई। सेल वॉल के बाद हम क्या बात करते हैं बच्चे? सेल वॉल के बाद मैंने क्या बोला था, फ्लैजिला। तो मैंने कितने फ्लैजिला बताए थे ग्रीन algae में? मैंने कहा था दो से लेकर आठ हो सकते हैं। कैसे होंगे? एपिकल होंगे। और कैसे होंगे? इक्वल होंगे। एपिकल और इक्वल, ऐसा इक्वल साइज के एपिकल। अभी तो दो ही दिखाए हैं। फ्लैजिला के बाद हमने बात करी थी स्टोरेज की। स्टोरेज हम लिखेंगे, स्टोरेज में स्टार्च है एंड ऑयल होता है। स्टार्च स्टोर होता है और क्या होता है, ऑयल स्टोर होता है। अब हम बात करते हैं बेटा पिगमेंट की। हम क्या बात करते हैं इसके पिगमेंट की। तो ग्रीन algae में chlorophyll A and chlorophyll B होता है। एनसीईआरटी लिखती है ये ग्रास ग्रीन कलर का है, घास के ग्रीन कलर का, ठीक है। तो ये वो चार डिटेल हैं जो स्ट्रक्चर को लेके है। थोड़ा सा मैं इसके क्लोरोप्लास्ट के बारे में कुछ बताना चाह रहा हूं जो एनसीईआरटी में और आपको आना चाहिए। क्लियर, ध्यान से देखना जो मैं यहां पे बताऊंगा। देखो एनसीईआरटी ने बोला है, ध्यान से सुनो बेटा, एनसीईआरटी ने बोला है क्योंकि ग्रीन algae जो होती है, ग्रीन algae में हमारे पास पिगमेंट्स कहां होंगे? Pigments present in chloroplast. कहां प्रेजेंट होंगे? क्लोरोप्लास्ट में, प्लास्टिड्स में। क्लोरोप्लास्ट या प्लास्टिड कह सकते हैं। क्लोरोप्लास्ट की जो शेप है हमारे पास, शेप है वो वेरी करती है। एनसीईआरटी लिखती है कि डिफरेंट algae में शेप अलग-अलग है। डिफरेंट algae में क्या वेरी करती है? शेप वेरी करती है, शेप अलग-अलग है। क्लियर? जैसे कि स्पाइरल शेप के क्लोरोप्लास्ट हो गए। स्पाइरल, स्पाइरल क्या होता है? मतलब क्लोरोप्लास्ट ऐसे ऐसे स्पाइरल लगे हुए हैं। कप शेप हो सकता है, कप शेप क्लेमाइडोमोनास में होता है। उसके अलावा डिस्क शेप, डिस्क मतलब फ्लैट सा, प्लेट लाइक है ना, प्लेट लाइक। रेटिकुलेट का मतलब होता है ब्रांच टाइप का, सही है। तो ये कुछ शेप्स लिखी हैं, अलग-अलग algae में अलग-अलग शेप के क्लोरोप्लास्ट होते हैं। पहले हम एग्जांपल पढ़ाते थे, पर इसका खाली याद रख लो, स्पाइरोगैरा में स्पाइरल होता है इसलिए उसका नाम ऐसा है। कप शेप क्लेमाइडोमोनास में होता है ना। ये दो याद कर लो, बहुत होगा आपको ये याद करने के लिए। अलग-अलग शेप के क्लोरोप्लास्ट होते हैं। दूसरा क्या होता है बेटा, क्लोरोप्लास्ट है ये, ये क्लोरोप्लास्ट है जिसमें आउटर और इनर मेम्ब्रेन ऐसे होती है और ये थाइलाकॉइड्स हैं। क्लोरोप्लास्ट में एक स्ट्रक्चर होता है जिसे पायरिनॉइड कहते हैं। पायरिनॉइड किसके अंदर होता है? क्लोरोप्लास्ट में। पायरिनॉइड एनसीईआरटी लिखती है बेटा एक से ज्यादा हो सकते हैं और वो स्टोर करता है protein and starch. Store protein beside starch, protein beside starch. Clear? Pyrenoid में नॉर्मली क्या होता है बेटा, पायरिनॉइड एक खास स्ट्रक्चर होता है स्टोरेज के लिए और वो ग्रीन algae के क्लोरोप्लास्ट में दिखता है। पायरिनॉइड क्या करता है? स्टोरेज के लिए प्रोटीन और स्टार्च। तो पायरिनॉइड में अंदर जो मेरे पास क्या प्रेजेंट होता है बेटा, पायरिनॉइड में अंदर मेरे पास प्रोटीन होती है और बाहर मेरे पास क्या होता है? स्टार्च, आउटर लेयर स्टार्च की होती है। तो इन दोनों को मतलब, अ, स्ट्रक्चर एक पायरिनॉइड स्टोरेज का होता है और वो ग्रीन algae के क्लोरोप्लास्ट में होता है। ये चीज मुझे याद करनी होती है स्ट्रक्चर वाली कॉन्सेप्ट पे। तो हमने algae का स्ट्रक्चर पढ़ लिया है ना, ग्रीन algae के स्ट्रक्चर की डिटेल पढ़ ली। अब हम क्या पढ़ेंगे? थर्ड इज, देखो हमने क्या पढ़ा, फर्स्ट पढ़ा बेटा उसका हैबिटाट कि ग्रीन algae कहाँ मिलती है। फिर हमने पढ़ा उसका स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर में उसकी फॉर्म पढ़ी और सेल की डिटेल। थर्ड हम पढ़ते हैं न्यूट्रिशन। और मैंने आपको ये बात बोली थी कि सारी algae में और पूरे plant kingdom में एक ही न्यूट्रिशन है, ऑक्सीजन बनाने वाला, ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस, ये वाला न्यूट्रिशन मिलता है, है ना, ऑक्सीजन बनाने वाला फोटोसिंथेसिस मिलता है। क्लियर हो गई बात? ऑक्सीजन बनाने वाला क्या मिलता है? फोटोसिंथेसिस मिलती है। दूसरी चीज आपको ये समझनी है बेटा, आ, ये तो कॉमन होगी ना, इस पे ज्यादा डिटेल नहीं पढ़नी। हमने डिटेल पढ़नी है रिप्रोडक्शन टॉपिक की। रिप्रोडक्शन की हमने कहा था ठीक है रिप्रोडक्शन देखते हैं। अब मैं यहां पर लिख रहा हूं, एक तो वेजिटेटिव होती है, वेजिटेटिव और एसेक्सुअल में वेरिएशन नहीं बनती। वेजिटेटिव का एग्जाम्पल है मेरे पास, एग्जाम्पल है फ्रेगमेंटेशन। क्या कोई algae बता सकते हो जिसमें फ्रेगमेंटेशन ना हो? क्लियर, सही है, सेम चीज कमेंट में बता सकते हो। क्या कोई ऐसी algae बता सकते हो जिसमें फ्रेगमेंटेशन ना हो? क्लियर, सोच के बताना। तो वेजिटेटिव हमारे पास क्या है? फ्रेगमेंटेशन शो है। एसेक्सुअल में स्पोर होते हैं और एसेक्सुअल में क्या होते हैं? स्पोर। ग्रीन algae में फ्लैजिला होता है तो कौन से स्पोर होंगे? जू स्पोर होंगे। और थर्ड टाइप की रिप्रोडक्शन मेरे पास क्या है बेटा? ग्रीन algae में सेक्सुअल। सेक्सुअल में आप क्या पढ़ोगे, ध्यान से सुनो, सेक्सुअल ग्रीन algae में तीन टाइप की होती है।
है ना, तीन टाइप की होती है। एक है मेरे पास बेटा आइसोगैमस, ध्यान से सुनना ये इंपॉर्टेंट है, मैं यहां नेक्स्ट स्लाइड में लिख रहा हूं इसको। हमारे पास सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ग्रीन algae में तीन टाइप की है, ठीक है, तीन टाइप की, ध्यान से देखिए बेटा, सेक्सुअल तीन टाइप की है। एक आइसोगैमस, हमने पढ़ा था आइसोगैमस का मतलब सेम साइज के गैमेट्स। तो हम ये कह रहे हैं बेटा, हम ये कह रहे हैं आइसोगैमस का मतलब सेम साइज के गैमेट। इसमें दो ऑप्शन है, एक है मोटाइल, मतलब गैमेट्स के पास फ्लैजिला होगा। इसका एग्जांपल एनसीईआरटी ने लिखा है क्लेमाइडोमोनास। ट्वेल्थ की एनसीईआरटी चैप्टर वन में जाओगे तो वहां लिखा है हमारे पास क्लैडोफोरा। क्लैडोफोरा भी आइसोगैमस मोटाइल होता है। इसके अलावा आप यूलोथ्रिक्स लिख सकते हो, यूलोथ्रिक्स नॉन मोटाइल मतलब फ्लैजिला नहीं है और साइज सेम है। ये कई बार कम से कम बेटा नीट में ये तीन से चार बार तक पूछा हुआ है। उसका एग्जाम्पल है स्पाइरोगैरा। तो स्पाइरोगैरा एक ऐसी ग्रीन algae है जिसका गैमेट नॉन मोटाइल होता है। उसके बाद सेकंड हम बात करेंगे ऊगैमस की। सेकंड हम बात कर रहे हैं बेटा ऊगैमस की। सेकंड हम बात कर रहे हैं ऊगैमस की, ऊ सॉरी एनआइसोगैमस ना, ऊगैमस नहीं, एनआइसोगैमस। सेकंड हम लोग बात कर रहे हैं एनआइसोगैमस की। ध्यान से देखना बेटा, एनआइसोगैमस का मतलब हुआ अलग अलग साइज का गैमेट, एक बड़ा गैमेट एक छोटा गैमेट, ऐसे। इसका एग्जाम्पल एनसीईआरटी ने दिया है, एक नई algae ऐड करी थी यूडोरीना, है ना, एक नई algae का एग्जाम्पल ऐड हुआ था दो तीन साल पहले, दैट इज यूडोरीना। थर्ड हमारे पास है ऊगैमस। ऊगैमस जो है बेटा ध्यान से देखो, ऊगैमस का जो एग्जाम्पल ग्रीन algae में दे रखा है वो दे रखा है वॉल्वोक्स। तो आपको ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्वेश्चंस के लिए, ये वाला बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चंस के लिए, सबसे ज्यादा क्वेश्चन इस टॉपिक से आते हैं आपके algae वाले पार्ट में। क्लियर है? ध्यान रखना इस चीज को, क्योंकि मैं आपको ऊगैमस में फ्यूकस भी बताऊंगा, पर वो ब्राउन algae है। क्योंकि आपको क्या करना है बेटा, अगर आप मान लो लेक्चर देख रहे हो, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए एग्जाम्पल्स याद करने होते हैं, तो अगर आप कर सको तो ये वाले एग्जाम्पल्स याद कर लो जो आपके पास ग्रीन algae, ब्राउन algae और रेड algae के हैं। क्लियर? रेड algae के चार ही एग्जाम्पल पढ़ने होते हैं हमने, Polysiphonia, Porphyra, Gelidium, Gracilaria. Brown algae के छह एग्जाम्पल है एनसीईआरटी में, Ectocarpus, kelp, Laminaria, Sargassum, Fucus और डिक्टियोटा। ग्रीन algae के जो एग्जाम्पल्स हैं देखो कौन कौन से, Chlamydomonas, Volvox, Spirogyra, Ulothrix, Chlorella.
कारा और क्लेडोफोरा, और एक और ऐड हुआ था यूडोरीना। तो अगर आप सबसे पहले ये एग्जाम्पल्स याद कर लो, उसके बाद जब आप क्वेश्चंस बनाओगे इजीली बन जाएगा। जैसे मैंने अभी बोला कि ऊगैमस में एक फ्यूकस भी है, पर फ्यूकस ब्राउन algae में, हम वहां पे अभी ग्रीन algae पढ़ रहे हैं। तो ग्रीन algae में दो एग्जाम्पल्स, सॉरी ऊगैमस के जो एग्जाम्पल है उसमें आप क्या पढ़ रहे हो बेटा, आप सिर्फ नाम पढ़ रहे हो वॉल्वॉक्स का। क्या नाम पढ़ रहे हो? वॉल्वॉक्स, है ना। आप नाम जो पढ़ रहे हो इसमें ऊगैमस में, वो आप नाम पढ़ रहे हो यहाँ पे वॉल्वॉक्स, ठीक है। अगर ब्राउन algae होता तो मैं यहाँ फ्यूकस लिख देता। क्लियर हो गई बात। अब हम आ जाते हैं ब्राउन algae पे, ठीक है। ये देख लो ग्रीन algae गिवन है, आप सारी डिटेल्स देख सकते हो, हम पढ़ चुके हैं। देख रहे हो यूनिसेलुलर कॉलोनियल फिलामेंटस, ठीक है। ग्रास ग्रीन लिखा है ना, ग्रास ग्रीन, जिसमें क्लोरोफिल ए और बी होता है हमारे पास। क्लियर हो गई बात। दूसरा हम ये कह रहे हैं, देख लो अलग अलग शेप के क्लोरोप्लास्ट हैं ये लिखे हुए, ठीक है। पायरिनॉइड होता है जो प्रोटीन और स्टार्च रखता है, इसकी सेल वॉल रिजिड होती है, मैंने बताया था आपको, रिजिड सेल वॉल, ठीक है। आउटर साइड में पैक्टोज होता है, लेक्चर के स्टार्टिंग में सेल वॉल की जब हम बात कर रहे थे। उसके बाद क्या है बेटा हमारे पास, vegetative reproduction take place by fragmentation, है ना। क्लियर। जूस्पोर होते, और ये मेरे पास दे रखा आइसोगैमस एंड आइसो ऊगैमस। ऊगैमस का एग्जाम्पल वॉल्वॉक्स और हमारे पास कहाँ गया algae आर, ये तो एग्जाम्पल दे रखे हैं। ऊगैमस का जो एग्जाम्पल है हमारे पास वो इस वाले एनसीईआरटी पे है जो स्टार्टिंग में दे रखा था हमें, यहाँ पे था। देखो हमारे पास, हाँ, एक मिनट और इसके थोड़ा सा पीछे आते हैं, ये देखो ये वाला वॉल्वॉक्स और यहाँ दे रखा है आइसोगेमस एंड आइसो, यहाँ एग्जाम्पल दे रखे हैं ग्रीन algae के जो हमारे पास इसमें आ रहे हैं, ठीक है, इस चीज में आ रहे हैं। क्लियर। तो हम लोग आगे बात कर सकते हैं इस पे। अब हम बात कर रहे हैं बेटा ब्राउन algae की। क्लियर, ब्राउन algae की बात कर रहे हैं, ध्यान से सुनना। देखिए ब्राउन algae में भी वही डिटेल्स पढ़ेंगे जो हम नॉर्मली पढ़ते हैं, ध्यान से सुनेंगे बेटा। ब्राउन algae मेनली मैरीन है, मेनली क्या होती है, मैरीन, ठीक है। ब्राउन algae मेनली मैरीन है। क्लियर हो गई बात। उसके बाद अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो इनमें यूनिसेलुलर फॉर्म नहीं होती। स्ट्रक्चर की बात करें तो इनकी फॉर्म कैसी होती है, फिलामेंटस। और फिलामेंटस में भी दो फॉर्म होती है बेटा, ध्यान से सुनना। फिलामेंटस में भी दो फॉर्म होती है, कम ब्रांच ऐसे होती है बेटा ब्रांचेस, लेस ब्रांच, ये देखो ये लेस ब्रांच है, और एनसीईआरटी ने बोला है बहुत ज्यादा ब्रांच, बहुत ज्यादा ब्रांच के लिए वर्ड है प्रोफ्यूजली ब्रांच्ड। तो ये दो तरीके से हो सकता है, लेस ब्रांच और प्रोफ्यूजली ब्रांच। क्लियर है, ठीक है। और इनका साइज जो है बेटा बढ़ते बढ़ते 100 मीटर तक जा सकता है, जैसे कि कैल्प।
है ना। तो ब्राउन algae में यूनिसेलुलर के एग्जांपल्स नहीं है। यूनिसेलुलर के एग्जांपल किसमें है? ग्रीन algae में। क्लियर हो गई बात, ये चीज समझ आ रही है। दूसरा, ब्राउन algae का जो स्ट्रक्चर हमें दिखता है वो कुछ इस तरीके का दिखता है। मैं एक ब्राउन algae बना रहा हूं, ध्यान से देखना बेटा, ब्राउन algae बना रहा हूं इस तरीके से। ये मान लो ब्राउन algae है, ये यहां कहीं अटैच हो गई, किसी पत्थर पे कहीं अटैच हो गई, इसे कहते हैं स्टाइप, और ये अटैचमेंट वाले पार्ट को कहते हैं होल्ड फास्ट। होल्ड फास्ट से अटैच होता है और ये इसका मेन फोटोसिंथेटिक पार्ट है जिसे फ्रॉन्ड कहते हैं। हम यहां पर ये देख रहे हैं बेटा, ब्राउन algae के स्ट्रक्चर में थैलस में तीन पार्ट बन जाते हैं। जैसे कुछ ब्राउन algae होता है वो थोड़ी सी डिफरेंशिएशन शो करती है, तो उसके थैलस में तीन पार्ट बन जाते हैं। पहला पार्ट फ्रॉन्ड होता है जो मेन फोटोसिंथेटिक पार्ट है, यही फ्रॉन्ड 100 मीटर तक लंबा हो जाता है, क्योंकि ये रूट तो है नहीं कि यहां से खाना जाएगा ऊपर मिलेगा, तो ये सारा का सारा पार्ट खुद से पानी और मिनरल एब्जॉर्ब कर सकता है, इसलिए ये बढ़ता चला जाता है। तो फ्रॉन्ड जो है वो मेन फोटोसिंथेटिक पार्ट है, और एक बीच में पार्ट होता है स्टाइप, और नीचे अटैचमेंट के लिए होता है hold fast. Hold fast root नहीं है क्योंकि रूट एब्जॉर्प्शन का काम करती है। तो ब्राउन algae में तीन पार्ट हो सकते हैं, एक है फ्रॉन्ड, दूसरा है हमारे पास स्टाइप, और तीसरा पार्ट है हमारे पास होल्ड फास्ट। जो मेन फोटोसिंथेटिक पार्ट है वो है हमारे पास फ्रॉन्ड। क्लियर हो गई बात। अब हम आगे जाएंगे और ब्राउन algae में वो डिटेल्स पढ़ेंगे जिसे हम कहेंगे सेल की डिटेल। ब्राउन algae के सेल की डिटेल एक बार ग्रीन algae से कंपेयर करते हुए बोलूंगा मैं इसे, ध्यान से सुनो। इसमें सेल वॉल किसकी है? सेलुलोज की। इनर सेलुलोज, आउटर पैक्टिन था ग्रीन algae में, यहां इनर सेलुलोज है और उसके साथ एल्जिन है, ये हमने पढ़ा हुआ अभी जस्ट, अलग केमिकल है। उसके बाद फ्लैजिला, ग्रीन algae में कितने थे? 2 से 8 थे, एपिकल इक्वल। यहां कितने हैं? 2 हैं, लेटरल है और अनइक्वल है, 2 से ज्यादा नहीं होते। ये सेल है मान लो, एक बड़ा एक छोटा, लेटरल का मतलब होता है साइड में, एपिकल मतलब ऊपर। क्लियर। फ्लैजिला के बाद पिगमेंट, कौन से पिगमेंट है बेटा? क्लोरोफिल ए तो है, उसके बाद क्लोरोफिल सी है, और एक पिगमेंट होता है जिसे फ्यूकोजेंथिन कहते हैं। अब ये फ्यूकोजेंथिन क्या होता है? ब्राउन होता है। एनसीईआरटी लिखती है कि ब्राउन algae का कलर ऑलिव ग्रीन से ब्राउन की तरफ जाता है जितना ज्यादा फ्यूकोजेंथिन बढ़ता है। मतलब आप फ्यूकोजेंथिन बढ़ाते जाओ, ऑलिव ग्रीन टू ब्राउन हो जाएगा। ऑलिव ग्रीन से ब्राउन किस बात पे डिपेंड करेगा? अमाउंट ऑफ फ्यूकोजेंथिन पे, अमाउंट ऑफ फ्यूकोजेंथिन पे। ये चीज समझ आ रही है? क्लियर। उसके बाद पिगमेंट के बाद हम बात करेंगे बेटा इसके स्टोरेज की। ग्रीन algae में था स्टार्च, इसमें है लेमिनेरियन स्टार्च एंड मैनिटोल।
ये ठीक। अब तो ये आ गया स्ट्रक्चर की डिटेल। अब हम ब्राउन algae में क्या देख सकते हैं बेटा? ब्राउन algae में हम देख सकते हैं उसके न्यूट्रिशन, क्योंकि हम यही पढ़ते हैं ना हैबिटाट, स्ट्रक्चर, न्यूट्रिशन, तो न्यूट्रिशन तो वही होगा हमारे पास, क्लियर। न्यूट्रिशन तो हमारे पास बेटा वही होगा, ऑक्सीजन बनाने वाला फोटोसिंथेसिस। तो ये तो मैंने कहा था कॉमन चलेगा पूरे plant kingdom में, ऑक्सीजन बनाने वाला फोटोसिंथेसिस है ना, लाइट की प्रेजेंस की फोटोसिंथेसिस पर ऑक्सीजन बनेगी बाई प्रोडक्ट की फॉर्म में। फोर्थ हम बात कर सकते हैं रिप्रोडक्शन। अब मेरी बात सुनो ध्यान से, इसमें भी मेरे पास अगर मैं वेजिटेटिव लिखूंगा तो फ्रेगमेंटेशन होगी, इसमें मल्टी सेलुलर होते हैं सारे, है ना, तो फ्रेगमेंटेशन होगी। फ्रेगमेंटेशन एसेक्सुअल कैसे होगी? एसेक्सुअल में स्पोर बनेंगे, क्योंकि इसमें फ्लैजिला है तो जू स्पोर बनेंगे, और जू स्पोर पे कैसा फ्लैजिला होगा? लेटरल अनइक्वल फ्लैजिला, है ना, ये चीज हम बात कर सकते हैं, समझ में आ रही है। और सेक्सुअल जब हम बात करेंगे तो इसमें भी तीनों बनते हैं बेटा, आइसो बनता है, एनआइसो, इसके एग्जांपल्स मेंशन नहीं है ब्राउन algae में, आइसोगैमस, एनाइसोगैमस और ऊगैमस, क्लियर, ऊगैमस, ठीक है। तो ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तीनों होगी। एनसीईआरटी में सिर्फ ऊगैमस का एग्जांपल दे रखा है, फ्यूकस, तो आपको ये जरूर याद करना है कि फ्यूकस ऊगैमस है। क्लियर हो गई बात? फ्यूकस क्या है हमारे पास? ऊगैमस है। अब हम क्या करेंगे बेटा, ब्राउन algae की ये जो डिटेल्स है हमने पढ़ ली है, आप देख सकते हो, यही चीजें मैं आपको पढ़ा रहा था जब से। ब्राउन algae को फियोफाइसिए कहते हैं, ठीक है। साइज और फॉर्म, उनका साइज बहुत बड़ा, देखो सिंपल ब्रांच से प्रोफ्यूजली ब्रांच लिखा था ना हमने, प्रोफ्यूजली हंड्रेड मीटर तक जा सकता है कैल्प में। ए सी और जेंथोफिल देख रहे हैं, जेंथोफिल का एक एग्जांपल है हमारे पास, फ्यूकोजेंथिन ये रहा, और कलर चेंज होता है ऑलिव ग्रीन से ब्राउन की तरफ। क्लियर, ये चीज है, ये बेटा आपको अब आना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमने क्या लिखा, एल्जीन होता है सेल वॉल में उसके, ठीक है, hold fast, stipe, frond, clear, ये चीज समझ आ रही है। जूस्पोर होगा जिसमें दो फ्लैजिला होंगे, फ्लैजिला लेटरल होगा अनइक्वल साइज। दूसरा हम सेल की पियर शेप लिखते हैं, लेटरल फ्लैजिला अनइक्वल, ठीक, क्लियर, ये चीज समझ आ रहा है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी आइसोगैमस, एनाइसो और ऊगैमस, क्लियर, सही है। और हमारे पास ऊगैमस का एग्जाम्पल था, हमने इसके छह एग्जाम्पल पढ़ने हैं ब्राउन algae, kelp, Ectocarpus, Fucus, Laminaria, Sargassum और डिक्टियोटा, ये छह एग्जाम्पल आपने पढ़ने हैं, क्लियर है। वो हमने अभी जस्ट आपको दिखाया। अब जो रेड algae है बेटा हमारे पास, रेड algae जो है, ध्यान से सुनना, रेड algae जो है उसको हम रोडोफाइसियाई कहते हैं ना। रेड algae को क्या नाम देते हैं? रोडोफाइसियाई।
रोडो, मैं यहां लिख देता हूं रोडोफाइसिए। अब इसकी भी डिटेल एक बार कंपेयर करके पढ़ेंगे। सबसे पहले हैबिटेट, ये भी मेरे पास बेटा मैरीन है। जैसे अगर आपसे मैं एक जनरल बात करूं तो मैं कहूंगा ग्रीन algae फ्रेश वाटर होती है, ब्राउन algae क्या होती है, मैरीन होती है, ठीक है, रेड algae भी मैरीन होती है, तो ये भी मैरीन होगी। और ये डीप सी में भी मिलती है बेटा, डीप सी में मिलती है, ट्वेल्थ क्लास में ये डिटेल आती है हमारे पास। स्ट्रक्चर में ये भी मल्टी सेलुलर है, है ना, ये भी मल्टी सेलुलर है, पर इनका उतना साइज नहीं होता, और फिलामेंटस होंगे ये भी, ये भी क्या होंगे, फिलामेंटस। अब सबसे इंपॉर्टेंट है इनके सेल की डिटेल। अगर मैं इनके सेल की डिटेल बताऊं कंपैरिजन करके तो कौन सी चार डिटेल पढ़ूंगा? सबसे पहले सेल वॉल पढ़ूंगा। सेल वॉल बताओ क्या आएगा, सोचो, खुद से सोचो। सेल वॉल में सेलुलोज होगा और उसके साथ मेरे पास काराजीन है उसके बाहर। उसके बाद मैं अगर बात करूं सेल वॉल के बाद तो हमारे पास फ्लैजिला नहीं है, फ्लैजिला इसमें होता ही नहीं है, तो इसलिए ये नॉन मोटाइल होते हैं, चाहे गैमेट हो चाहे स्पोर हो। और इसके पिगमेंट क्या है बेटा? पिगमेंट है हमारे पास chlorophyll A and chlorophyll D. उसके साथ एक और पिगमेंट होता है हमारे पास जिसे फाइकोइरिथ्रिन कहते हैं। फाइकोइरिथ्रिन, इरिथ्रिन का मतलब इरेथ्रोसाइट से वर्ड ला रहे हैं रेड कलर, है ना। और स्टोरेज इसमें बेटा एक अलग तरह का स्टार्च होता है जिसे हम फ्लोरिडियन स्टार्च कहते हैं। एनसीईआरटी कहती है फ्लोरिडियन स्टार्च का स्ट्रक्चर सिमिलर है ग्लाइकोजन से, सिमिलर टू ग्लाइकोजन, और वही चीज और किससे मैच करती है, एंड अमाइलोपैक्टिन। अमाइलोपैक्टिन और ग्लाइकोजन क्या है, हम लोग बात करने वाले हैं बायोमोलिक्यूल में। क्लियर हो गई बात, सही है, ठीक है। तो ये इनके सेल की डिटेल हो गई। अब हम देख सकते हैं बेटा इनकी रेड algae की न्यूट्रिशन तो वही आएगा, ऑक्सीजन वाला, है ना, इसको लिखने की नीड नहीं है। सेम। फोर्थ इज हमारे पास रिप्रोडक्शन। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज बेटा, अगर मैं इसमें वेजिटेटिव कहता हूं तो क्योंकि ये भी मल्टी सेलुलर है तो क्या होगा, क्या होगा, फ्रेगमेंटेशन होगी, है ना, फ्रेगमेंटेशन होगी। क्लियर। एसेक्सुअल की बात करूं तो स्पोर बनेंगे, लेकिन फ्लैजिला नहीं है, तो कौन से स्पोर बनेंगे सोचो, फ्लैजिला नहीं है, कौन से spore, non motile. Non motile कौन से वाले हो गए, क्या नाम बताया था नॉन मोटाइल का, ए प्लानोस्पोर। तो रेड algae में कौन से स्पोर बनेंगे, ए प्लानोस्पोर। फिर हम सेक्सुअल में आ जाते हैं, green algae, brown algae, red algae, तीनों आइसो एन आइसो ऊगैमस होता है। रेड algae जो होती है हमारे पास वो सिर्फ ऊगैमस होती है, सिर्फ क्या होती है, ऊगैमस होती है। तो ये डिटेल्स हैं हमारे पास तीनों algae की।
मेक श्योर आप कंपैरिजन करके याद करो, क्लियर। मेक श्योर आप क्या करो, इन्हें कंपैरिजन के थ्रू याद करो, ठीक है। और इसमें एक एनसीईआरटी बात जरूर लिखती है कि उसमें आफ्टर फर्टिलाइजेशन एक कुछ कॉम्प्लेक्स चेंज होते हैं। तो रेड algae जो हमारे पास है बेटा, उनमें हमारे पास ये पिगमेंट है, ठीक है, देख रहे हो वेल लाइटेड रीजन, क्लियर, और वो इवन डेप्थ पे भी होता है ना, रेड डेप्थ पर भी होता है। ये स्टोरेज की बात कर दी, फ्लोरिडियन स्टार्च, ठीक है, मेनली मल्टी सेलुलर है, सही है। चार एग्जाम्पल है जो हमने पढ़ने होते हैं, पॉलीसाइफोनिया, पॉरफायरा, ग्रेसिलेरिया, जिलिडियम, ठीक है। और हमने बोला था ये मेनली सिर्फ क्या होती है, ऊगैमस, आइसो एन आइसो नहीं होता। तो ये आपका algae का लगभग कंपैरिजन आपका कंप्लीट कर रहा है। और अगर आप ध्यान से देखो इस टेबल के थ्रू, ये बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है, ठीक है, ये मैक्सिमम चीजें हमने कवर करी है। एक चीज ये याद करनी है आपको, पॉलीसल्फेट एस्टर, ये सेल वॉल में प्रेजेंट होता है, मतलब आपके पास algae की सेल वॉल में कौन से वाली algae की, रेड, रेड algae की पॉलीसल्फेट एस्टर हमारे पास प्रेजेंट होता है। ये चीज ध्यान रखने की, क्लियर, ये चीज ध्यान रखने की। तो हमने बेटा नियरली algae को कंप्लीट कर लिया है, पर algae की कुछ छोटी-छोटी चीजें आपके पास अभी पेंडिंग है। पर मैं ये चाहूंगा कि सबसे पहले आप ये एग्जाम्पल्स याद करो algae के, ताकि इनके थ्रू मैं क्वेश्चंस करना चाहूं। जैसे मैं अगर आपको बोलूं कि which of the following not have flagella, तो आप इनमें से एग्जाम्पल खोजो, क्योंकि अभी हमने बोला फ्लैजिला नहीं होता। तो नेक्स्ट क्लास में आप ये एग्जाम्पल्स याद करके रखना, ठीक है। मैं इनके थ्रू आपको algae के क्वेश्चंस कराऊंगा और algae की आपको लाइफ साइकिल पढ़ाऊंगा कि algae की लाइफ साइकिल क्या होती है। हम नीट के क्वेश्चंस भी देखेंगे उसके साथ। पर मैं ये चाह रहा हूं कि आप algae के ये एग्जाम्पल अगर पॉसिबल हो तो हमारे पास आप ये एग्जाम्पल्स भी कर सकते हैं जो अदर ग्रुप के हैं। बेसिकली algae के तो ये एग्जाम्पल आप कर ही सकते हैं याद, तो ये एग्जाम्पल्स याद कर लीजिए सिर्फ एनसीईआरटी के। इन एग्जाम्पल्स को जो अगर आप कर लेंगे याद, मैंने आज स्पेस छोड़ा, आप स्क्रीनशॉट लेके कर सकते हैं। इन एग्जाम्पल्स को याद करने के बाद क्वेश्चंस बहुत इजीली बन जाएंगे और जो कंपैरिजन की फॉर्म में मैंने आपको बताया वो आप करिए। तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग लाइफ साइकिल की बात करेंगे algae की, और algae के कुछ क्वेश्चंस करेंगे और टॉपिक पढ़ने वाले हैं हम लोग ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.